Welcome to Edu Mind. Edu Mind आपका स्वागत है। यह हमारा प्रतियोगिता दर्पण के sar_sangrah का part-2 है। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको हमारे नए नए वीडियो अब तक आते ही रहेंगे। चलिए हम शुरुआत करते हैं। हड़प्पा संस्कृति में घोड़े की अस्थियाँ किस स्थल से प्राप्त हुई है? तो सुरकोटडा से घोड़े की अस्थियाँ प्राप्त हुई है। संगम युग में रचित ग्रंथ तुलकाप्पियम का विषय क्या है? यह तमिल का व्याकरण है। जूनागढ़ स्थित सुदर्शन झील का निर्माण किसने करवाया था? सुदर्शन झील का निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य ने करवाया था। मिस्र के शासक टोलमी ने डायोनियस को दूत बनाकर भारत के किस शासक के पास भेजा था? तो यह बिंदुसार के पास भेजा था। अभिलेखों में देवानाम प्रिय तथा प्रियदर्शी किस शासक को कहा गया है? तो यह अशोक को कहा गया है। किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव से अशोक का धर्म परिवर्तन हुआ था? उपगुप्त के प्रभाव से अशोक का धर्म परिवर्तन हुआ था। इस्लामी स्थापत्य कला का सर्वाधिक बहुमूल्य रत्न समझे जाने वाले अलाई दरवाजा का निर्माण किसने करवाया था? अलाई दरवाजा का निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। बंगाल के किस नवाब ने अपनी राजधानी ढाका से मुर्शिदाबाद स्थानांतरित की थी? तो नवाब मुर्शिद कुली खां जो अपनी राजधानी स्थानांतरित की थी। प्रसिद्ध कोणार्क मंदिर किस देवता के लिए है? यह सूर्य देवता के लिए है। मंदसौर अभिलेख किस शासक की उपलब्धियों का विवरण देता है? यह यशोधर्मा की उपलब्धियों का विवरण देता है। कम्युनल अवार्ड किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? रैमजे मैकडोनाल्ड के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। सन 1943 ईस्वी में आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? तो सिंगापुर में किया गया था। युवा बंगाल आंदोलन का मुख्य केंद्र क्या था? हिंदू कॉलेज कलकत्ता था इसका मुख्य केंद्र। सभी नए अवज्ञा आंदोलन के समय मालगुजारी न देने के लिए आंदोलन का गुजरात में केंद्र क्या था? तो इसका खेरा था। एक देश के लिए स्वराज परम आवश्यक है, सुधार अथवा उत्तम राज इसके विकल्प नहीं हो सकते हैं। यह कथन किसका है? तो यह कथन लाला लाजपत राय का है। मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या करने का प्रयास किसने किया था? खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चकी ने किया था। महात्मा गांधी कितनी बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे? मात्र एक बार बने थे, 1924 ईस्वी बेलगांव अधिवेशन में बने थे। किस वाइसराय के शासनकाल में दिल्ली दरबार में महारानी विक्टोरिया को कैसर ए हिंद की उपाधि से सम्मानित किया गया? तो लॉर्ड लिटन के शासनकाल में। बुनियादी शिक्षा का विस्तृत ब्यौरा किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो जाकिर हुसैन समिति के द्वारा तैयार किया गया था। विधवा पूर्ण विवाह एसोसिएशन नामक संगठन की स्थापना किसने की थी? तो महादेव गोविंद रानाडे ने किया था।
संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्तीय आपातकाल की व्यवस्था की गई है? तो अनुच्छेद 360 के तहत वित्तीय आपातकाल की अनुशंसा की गई है। भारतीय संविधान कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? तो एकल नागरिकता प्रदान करता है भारतीय संविधान। प्रथम पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को किस स्थान पर किया था? तो ये नागौर राजस्थान में किया था सर्वप्रथम। लोकसभा का कुल कोरम सदस्य का कितना होता है? तो एक बट्टा दस होता है। पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन तथा पुनर्निरीक्षण किसके द्वारा किया जाता है? तो राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा किया जाता है। राज्य स्तर पर मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्यपाल करता है। किस संवैधानिक संशोधन द्वारा लोकसभा के कार्यकाल को छः वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दिया गया? तो चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा कर दिया गया। नए राज्य के गठन अथवा सीमा परिवर्तन का अधिकार किसे है? तो यह संसद को है। भारत में लोकसभा किसके द्वारा भंग की जाती है? प्रधानमंत्री के परामर्श से राष्ट्रपति के द्वारा भंग की जाती है। भारतीय संविधान में संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? तो यह राष्ट्रपति में निहित है। एल मिस्टी ज्वालामुखी किस देश में है? तो एल मिस्टी पेरू में है। उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर को जोड़ने वाली समुद्रिक नहर है, तो यह है कील नहर है। बेरूत किस देश की राजधानी है? तो बेरूत लेबनान की राजधानी है। अफ्रीका में अस्वान बांध किस नदी पर है? यह नील नदी पर है अस्वान बांध। किस क्षेत्र को एशिया का निष्प्राण क्षेत्र कहा जाता है? तो पामीर के क्षेत्र को एशिया का निष्प्राण क्षेत्र कहा जाता है। राजस्थान की इंदिरा नहर किस नदी से निकाली गई है? तो यह सतलज ब्यास नदी से निकाली गई है। टोडा जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो यह नीलगिरी के पहाड़ियों में पाई जाती है टोडा जनजाति। भारत का मानक समय ग्रीनविच के पूर्व के किस देशांतर का समय है? तो साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर का भारत का समय है। कपाट का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? तो नई दिल्ली में कपाट का मुख्यालय अवस्थित है। किस समिति ने कृषि जोतों पर कर लगाने की संस्तुति की थी? तो राज समिति ने किया था कृषि पर भी टैक्स लगाने की। राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना किस समिति की सिफारिश पर की गई थी? यह किया गया था शिवारमन समिति की सिफारिश पर। निक्की क्या है? टोक्यो स्टॉक एक्सचेंज का शेयर मूल्य सूचकांक है निक्की। योजना आयोग के सदस्यों की संख्या कितनी होती है यह निश्चित नहीं होता है। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड की स्थापना कब की गई थी, जिसको हम लोग सेबी कहते हैं? तो इसकी स्थापना 12 अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी को हुआ था। दलाल स्ट्रीट कहाँ अवस्थित है? दलाल स्ट्रीट मुंबई में अवस्थित है। भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में आरबीआई का राष्ट्रीयकरण हुआ था। औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम किस देश में हुई थी? इंग्लैंड में सर्वप्रथम औद्योगिक क्रांति हुई थी। पीलिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो यकृत जो होता है पीलिया से प्रभावित होता है।
रक्त का थक्का किस रोग में नहीं जमता है? तो हीमोफीलिया में रक्त का थक्का नहीं जमता है। मलेरिया का परजीवी का क्या नाम है? प्लाज्मोडियम है। घेंघा रोग किसकी कमी के कारण होता है? तो यह आयोडीन की कमी के कारण घेंघा रोग होता है। डीएनए उपस्थित होता है तो डीएनए केंद्रक में उपस्थित होता है। फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो फाइकोलॉजी में शैवाल का अध्ययन किया जाता है। पित्त कहाँ बनता है? तो पित्त यकृत में बनता है। आनुवंशिकता की भूमिका किसने निर्दिष्ट की थी? तो ग्रेगर जॉन मेंडल ने किया था। पानी में हवा का बुलबुला किस प्रकार की लेंस की भांति कार्य करता है? तो यह अवतल लेंस की भांति कार्य करता है। क्रिकेट से संबंधित ईडन गार्डन स्टेडियम कहाँ अवस्थित है? यह कलकत्ता में है। फीफा कप संबंधित है तो विश्व कप फुटबॉल से यह फीफा कप संबंधित है। हॉकी का जादूगर किस खिलाड़ी को कहा जाता है? तो मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर कहा जाता है। फुटबॉल के लिए विख्यात खिलाड़ी पेलो को क्या कहा जाता है? तो ब्लैक पर्ल कहा जाता है। अपर कट किस खेल से संबंधित है? तो यह बॉक्सिंग से संबंधित है। क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? तो बीस दशमलव एक दो मीटर होती है। भागश्री थ्रेप से किस खेल से संबंधित है? तो यह शतरंज से संबंधित है। हड़प्पा सभ्यता मानव इतिहास के किस युग से संबंधित है? तो यह कांस्य युग से संबंधित है। प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन बुद्ध की मृत्यु के तत्काल बाद किया गया था। इस संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? तो महाकश्यप ने किया था। मिलिंद पान्हो के पात्र है नागसेन एवं मेनांडर है। पल्लव चोल मंदिर स्थापत्य कला की किस शैली के नाम से जाना जाता है? तो यह द्रविड़ शैली के नाम से जाना जाता है। कल्याणी के चालुक्यों ने सर्वाधिक प्रबल शत्रु कौन थे? तो तंजावुर के चोल थे। वह कौन सा सुल्तान था जो स्वयं को नायब ए खुदाई ईश्वर का प्रतिनिधि कहता था? तो वह बलवंत कहता था। चालीसा या चालीस अमीरों का समूह का विनाश किसने किया था? तो यह बलबन ने किया था। बंगाल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो सर विलियम्स जोन्स ने किया था बंगाल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना। निम्न जातियों के लिए मंदिरों के द्वार उन्मुक्त करवाने के उद्देश्य से वाइकोम सत्याग्रह कहाँ चलाया गया था? तो यह केरल में चलाया गया था। 1920 ईस्वी में अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस AITUC का गठन किसने किया था? तो एम एन जोशी ने किया था। प्रथम अखिल भारतीय किसान संगठन अखिल भारतीय किसान सभा गठन कब हुआ था? यह 1936 ईस्वी में हुआ था। कांग्रेस के प्रारंभिक 20 से 21 वर्षों तक किसने तीन बार भारतीय राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में कार्य किया था? तो दादा भाई नौरोजी ने कार्य किया था। लोकहितवादी के रूप में प्रसिद्ध कौन थे? तो गोपाल हरि देशमुख थे लोकहितवादी के नाम से।
राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन कब हुआ था? तो राज्यसभा का गठन 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन ईस्वी को हुआ था। संसद का कोई सदस्य अपने अध्यक्ष की पूर्व अनुमति के बिना कितने दिनों तक सदन में अनुपस्थित रहता है तो उसका स्थान रिक्त घोषित कर दिया जाता है? तो 60 दिनों तक। चांद बीबी अहमदनगर की शहजादी थी, उसका विवाह किस राज्य के सुल्तान के साथ हुआ था? तो बीजापुर के अली आदिल शाह के साथ हुआ था चांद बीबी का निकाह। कबीर की मृत्यु के पश्चात उनकी समाधि कहाँ बनाई गई थी? तो मगहर में बनाया गया था। रज्मनामा के नाम से किस संस्कृत ग्रंथ का अनुवाद किया गया था? तो रज्मनामा जो है महाभारत का अनुवाद किया गया था। किस प्रमुख अंग्रेज सांसद और राजनीतिज्ञ ने यह स्वीकार किया था कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह एक राष्ट्रीय विद्रोह था, न कि एक सैनिक विद्रोह? तो डिजराइली ने किया था। उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में ब्रिटिश शासन थोपने के विरुद्ध भारत के किस भाग में ओखा मंडल के बधेरों ने विद्रोह किया था? यह सौराष्ट्र में किया था। ब्रिटिश शासन के विरुद्ध किसानों और आदिवासियों का रामोसी विद्रोह किसके द्वारा नेतृत्व किया गया था? यह किया गया था उमाजी नाइक के द्वारा नेतृत्व किया गया था। महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज का संगठन किसने किया था? तो केशव चंद्र सेन ने किया था। लोकसभा अध्यक्ष को कौन चुनता है? तो लोकसभा सदस्य लोकसभा अध्यक्ष को चुनता है। क्या संघ शासित क्षेत्र भी राज्यसभा में अपना प्रतिनिधि भेजते हैं? तो हाँ, भेजते हैं। प्रधानमंत्री पद से त्याग देने वाले व्यक्ति कौन थे? तो मोरारजी देसाई जो थे प्रधानमंत्री पद से त्याग देने वाले थे। अब तक पद पर रहते हुए कितने प्रधानमंत्रियों का निधन हुआ है? तो 3 प्रधानमंत्रियों का निधन हो गया पे प्रधानमंत्री रहते हुए। केंद्र सरकार का संवैधानिक प्रधान कौन होता है? तो वो राष्ट्रपति होता है। राष्ट्रपति के चुनाव संबंधी विवादों को किसे निर्देशित किया जाता है? तो सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा निर्देशित किया जाता है। किस संविधान संशोधन अधिनियम ने लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या 545 निर्धारित की थी? तो वह इकतीसवें संविधान संशोधन ने किया था। राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो यह नागपुर में अवस्थित है। ईरान की सीमा के समीप स्थित हड़प्पाकालीन प्रमुख स्थल का नाम क्या है? इसका नाम है सुक्ता गेंडोर है। नवीनतम हड़प्पाकालीन स्थल धौलावीरा किस राज्य में खोजा गया है? यह धोलावीरा जो है गुजरात में खोजा गया है। कौन सा वेद प्राचीनतम कृति है? तो ऋग्वेद जो है सबसे प्राचीन वेद है। मिलिंद पन्हो नरेश मिलिंद के प्रश्न के रचनाकार कौन है? तो यह है नागसेन है। किस जैन तीर्थकर को भगवान कृष्ण का निकट संबंधी माना जाता है? तो अरिष्टनेमि या नेमिनाथ को माना जाता है।
मौर्य साम्राज्य में सीताध्यक्ष किस विभाग का अध्यक्ष होता था? यह कृषि विभाग का अध्यक्ष होता था सीताध्यक्ष। महमूद गजनवी का भारत पर प्रथम तथा अंतिम आक्रमण कब हुआ था? तो महमूद गजनवी भारत पर एक हजार ईस्वी में प्रथम बार आक्रमण किया था तथा अंतिम दस सौ सत्ताईस ईस्वी में। अलाउद्दीन खिलजी ने किस प्रदेश से अपार संपदा प्राप्त करके सल्तनत काल के राजगद्दी पर अधिकार किया था? तो वह देवगिरी। जैनपुर के सुल्तानों ने सरकी उपाधि को किस कारण धारण किया था? तो इस राजवंश के संस्थापक मलिक सरवर को मुहम्मद बिन तुगलक ने सुल्तान उस सर्क अर्थात पूर्व का स्वामी की उपाधि से अलंकृत किया था, इसी कारण वो धारण किया था सरकी। मुगल साम्राज्य का प्रांतों में विभाजन सर्वप्रथम किसने किया था? तो अकबर जो था मुगल साम्राज्य को सर्वप्रथम प्रांतों में विभाजन किया था। सत्यशोधक समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ज्योतिबा फुले के द्वारा सत्यशोधक समाज की स्थापना किया गया था। महात्मा गांधी द्वारा स्थापित हरिजन सेवक संघ के संस्थापक कौन थे? तो घनश्याम दास बिरला थे हरिजन सेवक संघ के संस्थापक। अमृतसर के जलियांवाला बाग हत्याकांड में निर्दोष लोगों पर हुए गोलीबारी में पंजाब के गवर्नर जनरल माइकल ओ डायर को किसने हत्या की थी? तो सरदार उधम सिंह ने उसका हत्या किया था। प्रारंभिक भारतीय राजनीतिक अर्थशास्त्री तथा स्वदेशी के महान समर्थक कौन थे? तो दादा भाई नौरोजी थे। महात्मा गांधी ने किस वर्ष तथा किस कांग्रेस के अधिवेशन में अध्यक्षता किए थे? तो 1924 ईस्वी बेलगांव अधिवेशन में कांग्रेस की अध्यक्षता किए थे। कांग्रेस के प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो एनी बेसेंट कांग्रेस के प्रथम महिला अध्यक्ष बनी थी। उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी के त्रिपुरी अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस किसे पराजित करके कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे? तो डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया को हराकर कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। मदनलाल ढींगरा ने 1909 ईस्वी में लंदन में कर्जन वाइले की हत्या किसके विरोध में की थी? तो भारतीय युवाओं को काले पानी तथा फांसी की क्रूर सजाएं देने के विरोध में किया था। मदनलाल ढींगरा कर्जन वाइले की हत्या किया था। अभिनव भारत नामक पुस्तक क्रांतिकारी समिति के गठन किसने किया था? तो बी डी सावरकर ने किया था अभिनव भारत की स्थापना। उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में इलाहाबाद के कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाले प्रथम अंग्रेज व्यक्ति कौन थे? तो जॉर्ज जूले थे। भारतीय संविधान का गठन किसकी सिफारिश पर किया गया था? तो कैबिनेट मिशन योजना की सिफारिश पर भारतीय संविधान का निर्माण किया गया था। संविधान सभा के सदस्यों को किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया था? तो प्रांतों के विभिन्न सभाओं ने किया था। किस दिन से संविधान सभा का अंतरकालीन संसद के रूप में आविर्भाव हुआ? तो 26 जनवरी 1950 से हुआ।
मूल संविधानों में राज्यों के चार अलग अलग प्रवर्गों को समाप्त करने के लिए किसकी अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग की गठन किया गया था? तो फजल अली की अध्यक्षता में किया गया था। राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया था। किस वर्ष गोवा सहित अन्य पुर्तगाली बस्तियों को भारतीय संघ का क्षेत्र बना दिया गया? तो उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में। चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा किस मौलिक अधिकार को समाप्त कर दिया गया? तो संपत्ति के मौलिक अधिकार को समाप्त कर दिया गया चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा। संविधान का कौन सा अनुच्छेद सामाजिक समानता का अधिकार प्रदान करता है? तो अनुच्छेद पंद्रह देता है। संवैधानिक संशोधन के लिए विधेयक को संसद के किस सदन में पेश किया जाता है? तो किसी भी सदन में पेश किया जाता है संविधान संशोधन के लिए। भारतीय संविधान के अनुसार केंद्र की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? तो यह राष्ट्रपति में निहित है। राष्ट्रपति पद पर सबसे कम अवधि के लिए रहने वाले व्यक्ति कौन थे? तो डॉक्टर जाकिर हुसैन थे। भारत में तेंदू पत्ता का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो यह मध्य प्रदेश है। भागीरथी तथा अलकनंदा का संगम स्थल क्या है? तो यह देवप्रयाग है। राणा प्रताप सागर जल शक्ति केंद्र किस नदी पर है? तो यह चंबल नदी पर है राणा प्रताप। अफ्रीका के उत्तमासा अंतर्द्वीप केप ऑफ गुड होप की खोज किस नाविक ने की थी? इसका खोज जो किया था बार्थोलेम्यू डियाज ने किया था। ब्लैक हिल, ब्लू हिल तथा ग्रीन हिल नामक पहाड़ियाँ किस देश में अवस्थित है? ये संयुक्त राज्य अमेरिका में अवस्थित है। राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान कहाँ पर अवस्थित है? यह नागपुर में अवस्थित है। मेसेटा का पठार किस देश में है? तो मेसेटा का पठार स्पेन तथा पुर्तगाल में अवस्थित है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण किस वर्ष किया गया था? तो उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण किया गया था। कौन सा देश पहले श्याम के नाम से जाना जाता था? तो यह थाईलैंड जाना जाता है। भारत का कौन सा नगर अंतरिक्ष नगर स्पेस सिटी के नाम से जाना जाता है? तो यह बंगलौर जाना जाता है। न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध होने वाले पहली भारतीय कंपनी कौन सी है? तो यह आईसीआईसीआई है। मोहन धारिया समिति का संबंध किससे है? तो इसका संबंध जो है वाटर शेड विकास से है। ईश्वरन समिति का संबंध है तो इसका भी संबंध है वाटर शेड विकास में प्रशिक्षण से है। ग्रामीण विकास हेतु राष्ट्रीय कोष किसके द्वारा संचालित होता है? तो ये होता है प्रधानमंत्री की प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली समिति के द्वारा होता है। डीडीपी का संबंध है मरुस्थल विकास कार्यक्रम से है। कपाट का अर्थ क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म होता है council for advancement for people's action and rural technology है।
विश्व बैंक द्वारा विभिन्न देशों की प्रति व्यक्ति आय की गणना करने के लिए क्रय शक्ति क्षमता की गणना हेतु किस देश की कीमतों को मानक के रूप में प्रयुक्त किया जाता है? तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका के देश का मानक के रूप में प्रयोग किया जाता है। वायु की आर्द्रता किस यंत्र से मापी जाती है? तो हाइग्रोमीटर से वायु की आर्द्रता मापी जाती है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट किस भौतिक राशि का मात्रक है? यह ऊर्जा का मात्रक है। साबुन के बुलबुलों में प्रकाश की घटना के कारण दिखाई पड़ता है, तो यह प्रकाश के व्यक्तिकरण के कारण दिखाई पड़ता है। गतिमान आवेश उत्पन्न करता है, चुंबकीय क्षेत्र तथा विद्युत क्षेत्र दोनों उत्पन्न करता है। डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? तो अल्फ्रेड नोबेल ने किया था। किसी तारे का रंग किसका परिचायक होता है? तो तारे के ताप का होता है, किसी भी तारे का रंग। भारी जल होता है तो डी जो होता है भारी जल होता है। अर्जेंटाइट किस धातु का यक्ष है? यह चांदी का यक्ष है। दूध का पीएच मान होता है तो दूध का पीएच मान छः दशमलव चार होता है। मनुष्य के शरीर में पित्त कहाँ बनता है तथा यह कहाँ इकट्ठा होता है? तो पित्त जो है यकृत में बनता है तथा यह पित्ताशय में जमा होता है। आर्य लोग भारत में सर्वप्रथम जहाँ बसे वह सारा प्रदेश किस नाम से प्रसिद्ध हुआ था? तो वह हुआ था सप्त सिंधु के नाम से प्रसिद्ध हुआ था। वैदिक काल में कानून की उत्पत्ति का स्रोत क्या था? तो यह धर्म था। समुद्रगुप्त के दरबारी कवि हरिसेन ने उसकी सैन्य सफलताओं का वर्णन किस उल्लेख में किया है? तो यह इलाहाबाद उल्लेख में किया है। अशोक के कलिंग विजय का उल्लेख किस शिलालेख में मिलता है? तो यह अशोक के तेरहवें शिलालेख में मिलता है। दिल्ली के सिंहासन पर बैठने वाला पहला अफगान शासक कौन था? तो यह बहलोल लोदी था। शाहनामा किसकी कृति है? तो शाहनामा फिरदौसी की कृति है। बंगाल के किस शासक को हर्षवर्धन पूर्णतः पराजित नहीं कर सका? तो यह शशांक को पूर्णतः पराजित नहीं कर सका हर्षवर्धन। राजराजा द्वारा तंजौर में बनवाया गया बृहदेश्वर मंदिर किस देवता को समर्पित है? तो बृहदेश्वर मंदिर शिव को समर्पित है। किस वायसराय का संबंध ब्रेकडाउन प्लान से था? तो लॉर्ड वेवेल का संबंध ब्रेकडाउन प्लान से है। ब्रिटिश सरकार ने महात्मा गांधी को कैद किया था। तो 10 मार्च 1922 ईस्वी को महात्मा गांधी को ब्रिटिश सरकार ने कैद किया था। भारत एक राष्ट्र नहीं दो राष्ट्र है, यह कथन किसका है? तो यह कथन मोहम्मद अली जिन्ना का है। कम्युनल ट्रायंगल नामक पुस्तक की रचना अच्युत पटवर्धन के साथ किसने किया था? तो यह अशोक मेहता भी था इसके साथ। सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में भगत सिंह के साथ किसने बम गिराया था? तो बटुकेश्वर दत्त था भगत सिंह के साथ बम गिराने में। प्रसिद्ध क्रांतिकारी जो ब्रिटिश साम्राज्य को जर्मन साम्राज्य से बेहतर समझाता था वो था लाला हरदयाल।
अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना किसने की थी? तो महात्मा गांधी अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना किया था। रेशमी पत्र षड्यंत्र का मुख्य केंद्र कौन सा था? तो अफगानिस्तान था। रानी लक्ष्मीबाई की समाधि स्थल किस नगर में है? तो यह ग्वालियर में है। नंद कुमार के मुकदमे का संबंध है वारन हेस्टिंग से है। दक्षिण भारत में ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो श्री धरलू नायडू ने जो दक्षिण भारत में ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। भारत में सर्वप्रथम छापाखाना किसके द्वारा स्थापित किया गया? तो पुर्तगालियों के द्वारा भारत में सर्वप्रथम छापाखाना स्थापित किया गया। राज्यों का भाषाई के आधार पर गठन किस वर्ष किया गया था? तो उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में किया गया। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद को संविधान की आत्मा कहा गया है? अनुच्छेद बत्तीस को कहा गया है। बिहार की विधानसभा में सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? तो 243 जो है बिहार की विधानसभा में सदस्यों की संख्या है। भारत का संपूर्ण संविधान किस तिथि से प्रभाव में आया? तो 26 जनवरी 1950 ईस्वी से प्रभाव में आया। लोकसभा के चुनाव क्षेत्र का परिसीमन किस वर्ष की जनगणना के बाद किया जाएगा? तो 2026 के जनगणना के बाद किया जाएगा। राज्यसभा किसी धन विधेयक को कितनी अवधि तक रोक सकता है? यह 14 दिन तक रोक सकता है। गोवा को किस वर्ष राज्य का दर्जा दिया गया? तो गोवा को उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में राज्य का दर्जा दिया गया। नगर निगम के सर्वोच्च अधिकारी को क्या कहते हैं? तो महापौर कहते हैं। प्रथम लोकसभा चुनाव में कितने राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता दी गई थी? तो चौदह दलों को राष्ट्रीय राजनीतिक दल की मान्यता दी गई थी। प्रथम लोकसभा चुनाव हुआ था उस वक्त। प्रधानमंत्री का सचिवालय किसके अधीन होता है? तो गृह मंत्रालय के अधीन होता है। पाकिस्तान के समुद्री तट का भौगोलिक नाम क्या है? तो मकरान का तट है। विश्व में सर्वाधिक ऊनी वस्त्र का उत्पादन कौन सा देश करता है? तो ऑस्ट्रेलिया करता है। पाकिस्तान के समुद्री तट का भौगोलिक नाम क्या है? तो मकरान का तट नाम है। विश्व में सर्वाधिक ऊनी वस्त्र का उत्पादन कौन सा देश करता है? तो यह ऑस्ट्रेलिया करता है। एनु जनजाति कहाँ पाई जाती है? जापान में पाई जाती है एनु जनजाति। भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी किस द्वीप में अवस्थित है? तो यह बैरन द्वीप में अवस्थित है। वर्तमान समय में पृथ्वी की उत्पत्ति का सबसे स्वीकृत सिद्धांत कौन सा है? तो यह भूविवर्तनिकी सिद्धांत है। लक्षद्वीप किस प्रकार के द्वीप है? तो कोरल निर्मित प्रवाल द्वीप है लक्षद्वीप। आंध्र प्रदेश का बंगम पल्ले किस क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध है? तो यह हीरा के भंडार के लिए प्रसिद्ध है।
भारत के रत्न एवं आभूषण का सबसे बड़ा आयातक देश कौन सा है? तो यह अमेरिका है। मन्नार की खाड़ी किन दो देशों को अलग करती है? तो भारत तथा श्रीलंका को अलग करती है। रेगुर क्या है? तो रेगुर जो काली मिट्टी को कहते हैं। ऑस्ट्रेलिया में सर्वाधिक लंबा दिन कब होता है? तो 22 दिसंबर को ऑस्ट्रेलिया में सर्वाधिक लंबा दिन होता है। अधिकांश मौसम संबंधित घटनाएं वायुमंडल के किस भाग में घटती है? तो यह क्षोभ मंडल में घटती है। विश्व के मानचित्र के सर्वप्रथम निर्माणकर्ता थे तो अलेक्जेंडर जो थे विश्व के मानचित्र को सर्वप्रथम बनाया था। शेयर बाजार की स्थापना करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? तो यह नीदरलैंड है। राइट्स ऑफ मैन पुस्तक का लेखक कौन है? तो थॉमस पेन है। बिहार में प्रथम अंग्रेजी दैनिक पत्र का नाम क्या था? तो यह सर्च लाइट था। 15 जनवरी को भारत में किस दिन के रूप में मनाया जाता है? तो यह थल सेना के दिवस के रूप में मनाया जाता है। राष्ट्रीय पंचायत किस देश की संसद का नाम है? तो यह नेपाल की संसद का नाम है राष्ट्रीय पंचायत। डेनमार्क का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? तो समुद्र का तट डेनमार्क का राष्ट्रीय चिन्ह है। बर्घर्स विश्व के किस देश की मानव जनजाति है? यह श्रीलंका की मानव जनजाति है। उनचासवीं समानांतर रेखा किन दो देशों के बीच स्थित है? तो यह संयुक्त राज्य अमेरिका व कनाडा के बीच स्थित है। जट जटिन किस राज्य से संबंधित लोक नृत्य है? तो जट जटिन बिहार का लोक नृत्य है। आंवला की उत्पत्ति सर्वप्रथम किस देश में हुई थी? तो भारत में हुआ था आंवला की उत्पत्ति सर्वप्रथम। भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो यह नई दिल्ली में अवस्थित है। जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है? तो डेमोग्राफी जनसंख्या का अध्ययन कहलाता है। रेड क्रॉस सोसाइटी का मुख्यालय कहाँ है? तो जिनेवा में रेड क्रॉस सोसाइटी का मुख्यालय अवस्थित है। युगांडा की राजधानी कहाँ है? तो कंपाला जो है युगांडा की राजधानी है। भारत में पुर्तगालियों का पहला गवर्नर कौन था? अल्फांसो डी अल्बुकर्क था। वास्को डी गामा पहली बार भारत कब आया था? सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी को वास्को डी गामा प्रथम बार भारत आया था। भगवान बुद्ध को निर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ था? तो कुशीनगर में भगवान बुद्ध को निर्वाण प्राप्त हुआ था। छत्रपति शिवाजी की मंत्रिपरिषद को क्या कहा जाता था? तो अष्टप्रधान जो छत्रपति शिवाजी की मंत्रिपरिषद को कहा जाता था। अथर्ववेद का ब्राह्मण ग्रंथ कौन सा है? तो गोपथ ब्राह्मण है। बाबा फरीद कौन थे? तो प्रसिद्ध सूफी संत थे बाबा फरीद। किस मुगल सम्राट को राष्ट्रीय सम्राट कहा जाता है? अकबर को कहा जाता है। नूरजहां का वास्तविक नाम क्या था? तो मेहरुन्निसा जो था नाम था। सैयद वंश का संस्थापक कौन था? खिज्र खां सैयद वंश का संस्थापक था।
किस सूफी संत ने कहा था दिल्ली अभी दूर है? तो निजामुद्दीन औलिया ने कहा था दिल्ली अभी दूर है। मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस कब मनाया था? तो 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को मुस्लिम जो है मुक्ति दिवस के रूप में मनाया था। महात्मा गांधी स्वतंत्रता संग्राम के प्रयास में अपना गुरु किसे मानते थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले को महात्मा गांधी अपना गुरु मानते थे। भारतीयों द्वारा साइमन कमीशन का विरोध क्यों किया गया था? तो क्योंकि इसमें कोई भारतीय सदस्य न होने के कारण भारतीय जो था साइमन कमीशन का विरोध किया था। कर्नल वाइली की हत्या के आरोप में किसको मृत्युदंड दिया गया? तो मदन लाल ढिंगरा को मृत्युदंड दिया गया। बंगाल यंग बंगाल आंदोलन के प्रणेता कौन थे? तो हेनरी विलियम डेरोजियो थे। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने वाले भगत सिंह के साथी कौन थे? तो बटुकेश्वर दत्त थे। मेरे शरीर पर लगी एक एक चोटी ब्रिटिश साम्राज्य के लिए ताबूत की कील सिद्ध होगी, यह कथन किस राष्ट्रवादी नेता ने कहा था? तो यह लाला लाजपत राय ने कहा था। जिन्ना द्वारा सीधी कार्रवाई दिवस किया जाना कब निश्चित किया गया था? तो 16 अगस्त 1946 ईस्वी को जिन्ना द्वारा सीधी कार्रवाई दिवस किया जाना निश्चित किया गया था। वंदे मातरम पत्र के संपादक कौन थे? अरविंद घोष थे। जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए कौन सी समिति गठित की गई? तो हंडर समिति गठित की गई। भारत की संविधान सभा द्वारा संविधान को किस दिन स्वीकृति प्रदान दी गई? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान को स्वीकृति प्रदान की गई भारतीय संविधान सभा के द्वारा। संविधान सभा द्वारा पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थी? तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां थी। भारत का गणतंत्र के रूप में जन्म कब हुआ? तो 26 जनवरी 1950 को भारत का जो है गणतंत्र के रूप में जन्म हुआ था। भारतीय संविधान कितने भागों में विभाजित है? तो भारतीय संविधान 22 भागों में विभाजित है। भारतीय संविधान के अंतर्गत संविधान में संशोधन संबंधी पहल का अधिकार किसे है? तो ये भारतीय संसद को है। कौन सा अधिकार अब आपातकाल की स्थिति में भी समाप्त नहीं किया जा सकता है? तो व्यक्तिगत स्वतंत्रता तथा जीवन की सुरक्षा का अधिकार जो है इमरजेंसी की स्थिति में भी समाप्त नहीं किया जा सकता है। संविधान के अनुच्छेद 24 के अंतर्गत कितने वर्ष से कम उम्र के बच्चे को जो किसी कारखाना में अर्थात बाल श्रम नहीं करवाया जा सकता है? तो 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चे को किसी कारखाना में काम नहीं कराया जा सकता है। नीति निर्देशक सिद्धांत संविधान के किस भाग में उल्लेखित है? तो यह भाग चार में उल्लेखित है। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में किस प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है? तो संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में। दल बदल पर कानूनी रोक का प्रावधान किस संविधान संशोधन के द्वारा किया गया? तो बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी के द्वारा किया गया।
जनसंख्या के दृष्टि से तथा क्षेत्रफल के दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो जनसंख्या के दृष्टि से भारत का विश्व में दूसरा तथा क्षेत्रफल के दृष्टि से सातवां स्थान है। भारत के किस राज्य की सीमा एक ओर चीन से और दूसरी ओर पाकिस्तान से मिलती है? तो जम्मू एवं कश्मीर की। महाबलेश्वर किस राज्य में अवस्थित है? तो यह महाराष्ट्र में अवस्थित है। छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो पारसनाथ छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। जोजिला दर्रा किस राज्य में अवस्थित है? तो यह जम्मू कश्मीर में है। कौन सी नदी भारत नेपाल के बीच सीमा बनाती है? तो काली नदी भारत नेपाल के बीच सीमा बनाती है। भारत में चंदन के सर्वाधिक वृक्ष किस राज्य में है? तो कर्नाटक में सर्वाधिक राज्य जो है चंदन के वृक्ष पाया जाता है। हम्बोल्ट धारा किस तट के पास से होकर बहती है? तो दक्षिणी अमेरिका के पश्चिमी तट के पास से होकर हम्बोल्ट की धारा बहती है। विश्व का प्रसिद्ध डोनबास कोयला क्षेत्र किस देश में है? यह यूक्रेन में है। डोनबास कोयला क्षेत्र यूक्रेन में है। राष्ट्रीय सुरक्षा कोष की स्थापना कब की गई? तो सत्ताईस अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ ईस्वी को राष्ट्रीय सुरक्षा कोष की स्थापना की गई। देश का पहला राज्य कौन सा है जिसके सभी विकास खंडों को कंप्यूटर नेटवर्क से जोड़ दिया गया? तो आंध्र प्रदेश का है। यूरो को मुद्रा के रूप में 1 जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे से स्वीकार करने वाले देशों की संख्या कितनी थी? तो ये ग्यारह थी उन्नीस सौ निन्यानवे तक। समाधान योजना का संबंध है तो कर विवाद से समाधान योजना का संबंध है। यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया का प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो छोटी छोटी बचतों को प्रोत्साहित देना है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष किस सम्मेलन की देन है? तो ब्रेटन वुड्स सम्मेलन की देन है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ। स्वयं बिना बदले रासायनिक अभिक्रिया के दर में परिवर्तन लाने वाले पदार्थ को क्या कहते हैं? तो इसको उत्प्रेरक कहते हैं। फ़ारेनहाइट पैमाने के अनुसार पानी का सामान्य क्वथनांक कितना होता है? तो 212 फ़ारेनहाइट होता है। समान परमाणु संख्या लेकिन अलग अलग द्रव्यमान वाले अणु कहलाते हैं, समस्थानिक आइसोटोप कहलाते हैं। इंसुलिन की खोज किसने की थी? तो बेंटिंग जो इंसुलिन की खोज किया था। बोकारो स्टील प्लांट किस देश के सहयोग से बना है? तो पूर्व सोवियत संघ के सहयोग से बोकारो स्टील प्लांट बना है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। राइबोफ्लेविन है, विटामिन बी टू है राइबोफ्लेविन। मधुमक्खियों के काटने पर किसके कारण दर्द होता है? तो फॉर्मिक अम्ल के कारण दर्द होता है। संवेग कैसी राशि है? सदिश अथवा अदिश? तो संवेग जो एक सदिश राशि है। हेमेटाइट किसका अयस्क है? हेमेटाइट आयरन का अयस्क है।
भारत में कितने पिन कोड हैं? तो भारत में कुल आठ पिन कोड का क्षेत्र है। काजीरंगा अभ्यारण्य कहाँ अवस्थित है? तो यह असम में अवस्थित है। एक रुपये के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो वित्त सचिव के हस्ताक्षर होते हैं। उस्ताद अल्लाह रखा खां किस प्रसिद्ध तबला वादक के पिता थे? तो डॉक्टर जाकिर हुसैन के पिता थे। तीस जनवरी को शहीद दिवस क्यों मनाया जाता है? क्योंकि उसी दिन महात्मा गांधी की हत्या हुई थी तीस जनवरी को, इसलिए शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है तीस जनवरी को। प्रसिद्ध सूरज कुंड मेला हरियाणा किस नगर में आयोजित किया जाता है? तो फरीदाबाद में सूरज कुंड मेला का आयोजन किया जाता है। रैंड किस देश की मुद्रा है? तो रैंड दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा है। बुल और बियर शब्द किससे संबंधित है? तो यह स्टॉक एक्सचेंज से संबंधित है। निजामुद्दीन औलिया किस सूफी संप्रदाय से संबंधित थे? तो चिश्ती संप्रदाय से संबंधित थे। कुफरी चमत्कार किस फसल की प्रजाति है? तो यह आलू की प्रजाति है। हड़प्पा कालीन सभ्यता मानव इतिहास के किस युग से संबंधित है? यह कांस्य या ताम्र काल से है। पल्लव चोल मंदिर स्थापत्य कला शैली को किस नाम से जाना जाता है? तो यह द्रविड़ शैली के नाम से जाना जाता है। किस ग्रंथ का अनुवाद रज्मनामा के नाम में किया गया था? तो यह महाभारत का अनुवाद जो किया गया था उसे रज्मनामा के नाम से जाना जाता है। अपने आप को नायब ए खुदाई अर्थात ईश्वर का प्रतिनिधि कहने वाला सुल्तान कौन था? तो वह बलबन था। मराठा स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व औरंगजेब के विरुद्ध किस महिला ने किया था? तो यह ताराबाई ने किया था। चालीस अमूरों के समूह चालीसा का समूलन विनाश किसने किया था? तो यह बलबन ने किया था। पानीपत का तीसरा युद्ध सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में अहमद शाह अब्दाली और किसके बीच हुआ था? तो यह अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच हुआ था। प्रथम जैन सभा किस शासक के काल में हुआ था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में प्रथम जैन सभा हुआ था। प्रथम ऐतिहासिक सम्राट किसे माना जाता है? तो चंद्रगुप्त मौर्य को प्रथम ऐतिहासिक सम्राट माना जाता है। अरबों को परास्त करने वाला कश्मीर का शासक कौन था? तो ललितादित्य मुक्तापीड जो था अरबों को पराजित करने वाला कश्मीर का शासक था। महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा कब प्रारंभ की थी? तो 12 मार्च 1930 ईस्वी को दांडी यात्रा प्रारंभ की थी। अठारह सत्तावन के विद्रोह को सैनिक विद्रोह के स्थान पर एक राष्ट्रीय विद्रोह के रूप में चित्रित करने वाला अंग्रेज सांसद व राजनीतिज्ञ कौन था? तो डिजरेली था। यंग बंगाल के संस्थापक कौन थे? तो हेनरी विवियन डेरोजियो था यंग बंगाल के संस्थापक। सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? तो ज्योतिबा फुले ने सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी। हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक किसने किया था? तो महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज पुस्तक का रचना किया था।
कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन बने थे? तो व्योमेश चंद्र बनर्जी कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष बने थे अठारह सौ पचासी ईस्वी में। कुका आंदोलन कहाँ हुआ था? तो कुका आंदोलन पंजाब में हुआ था। क्रांतिकारी युगांतर दल के नेता कौन थे? तो जतीन्द्र नाथ मुखर्जी जो था क्रांतिकारी युगांतर दल के नेता थे। अखिल भारतीय किसान सभा का पहला अधिवेशन कहाँ हुआ? तो यह फैजाबाद में हुआ था। राष्ट्रीय एक धर्म है जो ईश्वर से प्राप्त है, यह कथन किसका है? तो यह कथन अरविंद घोष का है। राष्ट्रीय एक धर्म है जो ईश्वर से प्राप्त है। भारतीय संविधान के अनुसार भारत का स्वरूप कैसा है? तो भारत का स्वरूप एक संघीय राज्य का है। स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? चक्रवर्ती राजगोपालाचारी थे। राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अनुसार राज्य जो कितने वर्ष के आयु तक के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था करेगा? तो चौदह वर्ष तक के बच्चों को। यदि कोई सरकार नीति निर्देशक तत्वों की उपेक्षा करती है तो उसे निश्चित ही इसके लिए मतदाताओं के समक्ष उत्तरदायी होना पड़ेगा। यह कथन किसका है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का है। बयालीसवें संविधान संशोधन की अनेक आपत्तिजनक बातों को रद्द करने के लिए कौन सा संशोधन विधेयक लाया गया? तो चौवालीसवां संविधान संशोधन विधेयक लाया गया। राजनीतिक दल बदल पर कानूनी रोक का प्रावधान किस संविधान संशोधन के द्वारा लाया गया? तो बावनवें संविधान संशोधन के द्वारा लाया गया। मताधिकार के लिए न्यूनतम आवश्यक उम्र 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किस संविधान संशोधन के द्वारा किया गया? तो इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के द्वारा किया गया। राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप संसद के किस सदन द्वारा लगाया जाता है? तो संसद किसी भी सदन में जो है राष्ट्रपति महाभियोग लगा सकता है। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान किया गया है? अनुच्छेद 123 के द्वारा राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है। भारत का राष्ट्रपति किसी ऐसे प्रश्न पर जिसमें विधि और तथ्य के प्रश्न अंतर्ग्रस्त हो किससे परामर्श प्राप्त कर सकता है? तो ये सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श प्राप्त कर सकता है अनुच्छेद 143 के अनुसार। मैकमोहन रेखा किन दो देशों के बीच सीमा है बनाता है? तो भारत और चीन के बीच सीमा बनाता है। महाबलेश्वर किस राज्य में अवस्थित है? तो यह महाराष्ट्र में अवस्थित है। भारत का कौन सा स्थान भूमध्य रेखा के निकटतम है? तो इंदिरा पॉइंट जो है भूमध्य रेखा के निकटतम है। कावेरी नदी किन राज्य से होकर बहती है? तो यह केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु से होकर बहती है। काली और तीस्ता नदियों के बीच कौन से हिमालय का भाग है? तो नेपाल हिमालय का भाग है। किस देशांतर से भारत के मानक समय का निर्धारण होता है? तो साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर से भारत भारत का जो होता है मानक समय का निर्धारण होता है। वायुमंडल का कौन सा मंडल रेडियो तरंगों को परावर्तित करता है? तो आयनोस्फीयर द्वारा रेडियो तरंगों को परावर्तित किया जाता है। पर्वतीय क्षेत्रों में निवास करने वाले एटा जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो यह श्रीलंका में पाई जाती है एटा जनजाति।
क्रा नहर किस देश में स्थित है? तो यह थाईलैंड में अवस्थित है। गुलाबी क्रांति किससे संबंधित है? तो यह झींगा उत्पादन से संबंधित है गुलाबी क्रांति। शून्य आधारित बजट से क्या तात्पर्य है? बिल्कुल नए सिरे से बजट को तैयार करना शून्य आधारित बजट कहलाता है। केंद्र सरकार का बजट सुबह ग्यारह बजे पेश करने वाले वित्त मंत्री कौन थे? तो यशवंत सिन्हा थे। विश्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? दिसंबर 1945 ईस्वी में विश्व बैंक की स्थापना हुई थी। भारत में पर्यटन व होटल उद्योग को कौन बढ़ावा देता है? तो आईटीडीपी बढ़ावा देता है। भारतीय वेतन नीति का आधार क्या है? तो जीवन निर्वाह लागत है। बोल्ट संबंधित है तो मुंबई स्टॉक एक्सचेंज से बोल्ट संबंधित है। काम के बदले अनाज कार्यक्रम किस पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ किया गया? तो पांचवीं पंचवर्षीय योजना में जो है काम के बदले अनाज का यह शुभारंभ किया गया। लुप्त हंसा किस देश की विमान सेवा का नाम है? तो यह जर्मनी की विमान सेवा का नाम है। सूर्य में ऊर्जा का निर्माण किस प्रक्रिया से होता है? तो नाभिकीय संलयन, न्यूक्लियर फ्यूजन क्रिया के द्वारा सूर्य में ऊर्जा का निर्माण होता है। भूपट्टी में सर्वाधिक पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? तो ऑक्सीजन है। ध्वनि का वेग अनुमानतः कितना होता है? तो 330 मीटर प्रति सेकंड होता है। पानी का घनत्व किस ताप पर अधिकतम होता है? तो 4 डिग्री सेल्सियस पर पानी का घनत्व सबसे अधिकतम होता है। सर सी वी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार कब मिला था? तो 1930 ईस्वी में मिला था। कंप्यूटरों के इंटीग्रेटेड सर्किटों के लिए चिप्स साधारणतः किसके बनाए जाते हैं? तो सिलिकॉन के बनाए जाते हैं। मनुष्य शरीर के सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? तो फीमर सबसे बड़ी हड्डी होती है। ब्लू विट्रॉल के नाम से किसे जाना जाता है? तो कॉपर सल्फेट को जाना जाता है। पौधे के किस भाग से हल्दी प्राप्त होती है? तो यह तना के भाग से हल्दी प्राप्त होती है पौधा में। होलोग्राफी किसकी तकनीकी है? वस्तु के त्रिविमीय प्रतिरूप को अंकित करने की एवं पुनरावृत्त करने की तकनीक है होलोग्राफी। हड़प्पा संस्कृति की आयताकार मोहरें किससे बनी होती थी? तो यह सेलखड़ी का बना होता था। वैदिक युग में राज व्यवस्था का स्वरूप कैसा था? तो राजतंत्रात्मक स्वरूप था। ऋग्वेद में सबसे अधिक मंत्र किस देवता की स्तुति में लिखे गए हैं? तो इंद्र की स्तुति में लिखा गया है। हड़प्पा संस्कृति के किस स्थल से घोड़े की हड्डियां प्राप्त हुई है? तो यह सुरकोटदा से प्राप्त हुई है। वेदांत शब्द का प्रयोग किया गया था तो उपनिषदों में जो है वेदांत शब्द का प्रयोग किया गया था। दिल्ली का अंतिम राजपूत शासक कौन था? तो पृथ्वीराज चौहान दिल्ली का अंतिम राजपूत शासक था। सत्रह सौ उनहत्तर सत्तर ईस्वी के समय जो प्रसिद्ध जो अकाल पड़ा था भारत के किस क्षेत्र में पड़ा था? तो यह बंगाल के भाग में पड़ा था। शाहजहां ने जहांगीर के विद्रोह विद्रोह किस वर्ष किया था? तो सोलह सौ तेईस ईस्वी में जो शाहजहां जो था जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह किया था।
खालसा का आरंभ किस गुरु ने किया था? तो गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ का आरंभ करवाया था। अंग्रेजों का सबसे पहला संघर्ष किस मुगल सम्राट के साथ हुआ था? तो औरंगजेब के साथ हुआ था। प्रथम स्वाधीनता संग्राम उन्नीस सौ सत्तावन से पूर्व वर्ष अंग्रेजों द्वारा किए जा रहे आर्थिक शोषण के विरुद्ध बिहार के संथाल जो है विद्रोह कब हुआ था? तो संथाल जो था अठारह सौ पचपन छप्पन में जो है संथाल विद्रोह किया था। ब्रिटिश नीतियों के विरुद्ध सर्वप्रथम विद्रोह करने वाला प्रथम जनजाति समूह कौन था? तो यह खस्सी था। भारतीय ट्रेड यूनियन एक्ट कब पारित हुआ था? तो 1926 ईस्वी में भारतीय ट्रेड यूनियन एक्ट पारित हुआ था। Indian National Trade Union Congress की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में हुआ था। जालियांवाला बाग हत्याकांड के बाद पंजाब में फैली अशांति की जांच के लिए कांग्रेस द्वारा नियुक्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे। किस घटना के बाद महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध अपना सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया था? तो रॉलेट एक्ट के विरुद्ध किया था। राजनीतिक स्वतंत्रता राष्ट्र की प्राणवायु है, यह कथन किसका है? यह अरविंद घोष का है। भारत छोड़ो का प्रस्ताव कांग्रेस ने कब पारित किया था? तो 8 अगस्त 1942 ईस्वी को बम्बई में पारित किया था। सर्वप्रथम किस अधिनियम के द्वारा भारत में उत्तरदायी शासन व्यवस्था स्थापित की गई? तो 1919 के भारत शासन अधिनियम के द्वारा। संविधान का प्रारूप संविधान सभा ने कब स्वीकृति किया था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकृति किया। संविधान में भारत को कहा गया है तो राज्यों का संघ कहा गया है भारत को। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे। भारत का मैग्ना कार्टा संविधान के किस भाग को कहा गया है? तो भाग तीन को संविधान का मैग्ना कार्टा कहा गया है। अखिल भारतीय कांग्रेस ने किस वर्ष यह प्रस्ताव पारित किया कि भारत की जनता स्वयं बिना किसी विदेशी हस्तक्षेप के अपने संविधान का निर्माण करेगी? तो यह 1936 ईस्वी में। वर्तमान में भारतीय नागरिकों को कितने प्रकार के मौलिक अधिकार है? तो छह प्रकार के मौलिक अधिकार प्राप्त है वर्तमान में। मौलिक अधिकारों की सुरक्षा हेतु न्यायालय कितने प्रकार के रिट जारी करता है? तो पांच प्रकार के रिट जारी करता है। लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो यह अनुच्छेद सोलह में है। किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष प्रमाणित करता है। भारत में कांच के कुटीर उद्योग के सबसे बड़ा केंद्र कहाँ है? तो यह फिरोजाबाद में है, उत्तर प्रदेश में है। बोकारो तथा भिलाई स्थित लौह इस्पात कारखाना किस देश के सहयोग से स्थापित किए गए थे? तो पूर्व सोवियत संघ के सहयोग से स्थापित किए गए थे। मुक्ख घाटी परियोजना किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो यह केरल में किया गया है।
देश का सर्वप्रथम सुपर फास्फेट खाद का कारखाना कहाँ स्थापित किया गया था? तो रानीपेट चेन्नई में स्थापित किया गया था। रेल के बिजली से चलने वाले इंजनों का निर्माण कहाँ होता है? तो यह भोपाल में होता है। हल्दिया तेल शोधक कारखाना किस राज्य में अवस्थित है? तो यह पश्चिम बंगाल में अवस्थित है। थोरियम भारत के किस राज्य में सर्वाधिक मात्रा में मिलता है? तो यह केरल में मिलता है। नवेल्टी लिग्नाइट निगम निम्नलिखित में से किस राज्य की गिलनाइट कोयला निकालता है? तो यह तमिलनाडु से निकालता है। उपभोक्ता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो 15 मार्च को उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। भारतीय निर्यात आयात बैंक एग्जिम बैंक की स्थापना कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में एग्जिम बैंक की स्थापना हुआ था। भारत में अफीम का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो मध्य प्रदेश में होता है। मुद्रा अवमूल्यन का आयात निर्यात पर क्या प्रभाव पड़ता है? आयात महंगा हो जाता है और निर्यात सस्ता हो जाता है मुद्रा का अवमूल्यन करने से। ब्याज का तरलता अधिमान सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो यह कीन्स ने प्रतिपादित किया था। डाभोल पावर प्लांट किस राज्य में है? तो यह महाराष्ट्र में है। आईसीआईसीआई की स्थापना कब हुआ था? तो 1955 ईस्वी में आईसीआईसीआई की स्थापना हुआ था। भारतीय जीवन बीमा का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था। इंसुलिन की खोज किसने की थी? तो इंसुलिन की खोज एफ जी बेंटिंग ने किया था। हड्डियों में फास्फेट किस रूप में पाया जाता है? कैल्शियम फास्फेट के रूप में पाया जाता है। मैग्नोमीटर से क्या मापा जाता है? तो गैसों का दाब मापा जाता है। टेरामाइसिन नामक एंटीबायोटिक किस जीवाणु से प्राप्त होता है? तो स्ट्रेप्टोकोकस सिमोसस जीवाणु से प्राप्त होता है टेरामाइसिन। ध्वनि की चाल पर दाब का क्या प्रभाव पड़ता है? तो कोई प्रभाव नहीं पड़ता है ध्वनि की चाल पर प्रेशर का। कॉस्मिक किरणें की खोज किसने की थी? तो आर ए मिलिकन ने जो था कॉस्मिक किरणें की खोज किया था। चालक की विद्युत प्रतिरोधकता का मात्रक क्या है? तो ये ओम है। पृथ्वी का औसत घनत्व कितना है? तो पाँच दशमलव पाँच ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। जर्मन सिल्वर में कौन से संघटक होते हैं? तो जर्मन सिल्वर में तांबा, निकल और जिंक होता है। शेरी किस क्रिकेट खिलाड़ी का निकनेम है? तो नवजोत सिंह सिद्धू का जो निकनेम है शेरी है। मलयालम मनोरमा गोल्ड मेडल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? तो पीटी उषा को प्रदान किया गया था।
मर्डेका कप किस खेल से संबंधित है? तो फुटबॉल से है मर्डेका कप संबंधित है। पोलो के खेल में प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होती है? तो चार खिलाड़ी होती है। बोरिस बेकर का संबंध किस खेल से है? तो लॉन टेनिस से होता है। विकेट से विकेट तक क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? तो बीस दशमलव एक दो मीटर होता है। Penalty point, dog fall, fall back, break down शब्द किस खेल से संबंधित है? तो यह कुश्ती से संबंधित है। ईरान में इरना क्या है? तो वहाँ का जो अधिकृत न्यूज एजेंसी है ईरान में इरना। अमेरिका के अंतरिक्ष केंद्र नासा ने बृहस्पति ग्रह की जानकारी एकत्रित करने के लिए उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में कौन सा यान अंतरिक्ष में भेजा था? यह गैलीलियो भेजा था। राजनीति से संन्यास लेने वाले जॉन मेजर इंग्लैंड के पूर्व में क्या थे? तो ये प्रधानमंत्री थे। अगला क्वेश्चन है कि चौथी बौद्ध संगति किसके संरक्षण में संपन्न हुई थी? तो कनिष्क के शासनकाल में जो है चौथी बौद्ध संगति संपन्न हुआ था। महावीर स्वामी ने अपने संघ को ग्यारह गणों में बांटकर चतुर्थ विध संघ की स्थापना कहाँ की थी? तो यह पाबा में किया था। हड़प्पा संस्कृति से संबंधित स्थल रंगपुर किस राज्य में अवस्थित है? तो यह गुजरात में अवस्थित है। वैदिक युग में अनस किसका परिचायक था? तो यह बैलगाड़ी का परिचायक था। अनस बैलगाड़ी को कहा जाता था। दीबा ने मुक्त खराज विभाग की स्थापना किस सुल्तान ने किया था? तो मुक्त खराज विभाग की स्थापना अलाउद्दीन खिलजी ने किया था। तैमूर के आक्रमण के समय भारत पर किस वंश का शासन था? तो तुगलक वंश का शासन था तैमूर के आक्रमण के समय भारत पर। फुतुहा ए फिरोज शाही किस सुल्तान की आत्मकथा का नाम है? फिरोज तुगलक की आत्मकथा का नाम है ये। कौन सा सूफी संप्रदाय बिहार में सबसे अधिक लोकप्रिय रहा है? तो फिरदौसी रहा है, सबसे अधिक लोकप्रिय रहा है। महाबलीपुरम के मंदिरों का निर्माण किस राजवंश के शासकों ने करवाया था? तो पल्लव वंश के शासकों ने करवाया था महाबलीपुरम के मंदिर का निर्माण। राष्ट्रकूटों का प्रसिद्ध स्थापत्य कार्य कौन सा है? तो कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूटों ने करवाया था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विषय में यह कथन है कि क्रांति मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना के लिए किया गया एक षड्यंत्र था, तो जेम्स आउस्ट्रमडम का था। प्रार्थना समाज का गठन किसने किया था? तो आत्मा राज पांडुराव ने किया था। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन हुआ था। भगत सिंह, राजगुरुदेव और सुखदेव को फांसी की सजा कब दी गई? तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को दिया गया। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी का गठन कब किया गया था? तो नौ से दस सितंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में किया गया था हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक आर्मी का गठन।
यंग बंगाल के संस्थापक कौन थे? तो हेनरी विवियन डेरोजियो थे यंग बंगाल के संस्थापक। जातीय दुर्भावना के विरुद्ध आत्मसम्मान आंदोलन सर्वप्रथम कहाँ प्रारंभ हुआ था? तो यह हुआ था ट्रावनकोर में हुआ था। अठारह सत्तावन के विद्रोह की असफलता के बाद बहादुर शाह द्वितीय का क्या किया गया? उसे रंगून में जो है निर्वासित कर दिया गया। All India Trade Union Congress AITUC की स्थापना कब हुई थी? तो 1920 ईस्वी में हुआ था। ब्रिटिश सरकार ने जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए कौन सी कमीशन के नियुक्त किया था? तो हंटर कमीशन के नियुक्त किया था। सर्वप्रथम पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किस स्थान पर किया था? तो नागौर राजस्थान में किया था। योजना आयोग के उपाध्यक्ष को भारत सरकार के सरकारी वरीयता क्रम में किसके समकक्ष दर्जा दिया जाता है? तो केंद्रीय कैबिनेट मंत्री के समकक्ष दर्जा दिया जाता है। किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में दल बदल विरोधी विधेयक पास हुआ था? तो राजीव गांधी के कार्यकाल में पास हुआ था। संविधान की प्रस्तावना में कौन सा संविधान संशोधन द्वारा संशोधन किया गया है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में संशोधन किया गया है। संविधान के मूल प्रारूपों में राज्यों के चार प्रवर्ग थे। राज्यों के यह प्रवर्ग कब समाप्त किया गया? यह उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में समाप्त किया गया। संविधान का प्रारूप संविधान सभा ने कब स्वीकृति किया था? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकृति किया था। संविधान के किस अनुच्छेद में न्यायपालिका के कार्यपालिका से पृथक करने की बात की गई है? तो अनुच्छेद 50 में किया गया है। उच्चतम न्यायालय ने पह, उच्चतम न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश कौन बनी थी? तो फातिमा बीबी जो थी उच्चतम न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश बनी थी। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की संकल्पना किस देश के संविधान से अपनाई गई है? तो यह आयरलैंड के संविधान से अपनाई गई है। भारतीय संविधान के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? सर बी एन राव थे। एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी कहाँ होती है? तो यह भूमध्य रेखा पर होता है। किस ज्वालामुखी मुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है? तो स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी को कहा जाता है। दहरता चालीसा क्या है? तो दक्षिणी गोलार्ध में 40 डिग्री अक्षांश के पास जहां तेज पछुआ हवाएं चलती है उसे क्या कहते हैं? दहरता चालीसा कहते हैं। मोटर गाड़ी निर्माण करने वाली हेनरी फोर्ड कंपनी किस शहर में है? तो यह है डिट्रॉइट में है। कौन सी रेखा पाकिस्तान तथा भारत के बीच सीमा निर्धारित करती है? तो रेड क्लिफ रेखा करती है। जोजिला दर्जा किस किस को जोड़ती है? तो लेह तथा श्रीनगर को जोड़ती है जोजिला दर्रा। पूर्वी तट को किन दो भागों में बांटा गया है? तो कोरोमंडल का तट तथा काकीनाडा का तट दो भागों में बांटा गया है। नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो अमरकंटक की पहाड़ी से जो है नर्मदा नदी का उद्गम है। भारत का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मानिसराम किस राज्य में अवस्थित है? तो यह मेघालय में अवस्थित है मानिसराम।
मयूराक्षी नगर किस राज्य में अवस्थित है? तो यह पश्चिम बंगाल में है। पक्षियों की पूंछ उसके किस काम आती है? तो हवा में उड़ते समय संतुलन बनाए रखने के लिए पक्षियों का पूंछ उसके काम आती है। कोशिका का ऊर्जा घर किसे कहते हैं? तो माइटोकॉन्ड्रिया के कोशिका का पावर हाउस कहते हैं। घरों में बिजली सप्लाई के लिए तीन तरह के तारों का प्रयोग करते हैं, लाइव, न्यूट्रल और अर्थ। इस क्रम में तारों का रंग होता है। तो लाइव जो तार होता है वो लाल कलर का होता है, न्यूट्रल जो होता है काला होता है और अर्थ जो होता है हरा कलर का होता है। ध्रुव तारा अपने स्थान पर स्थिर प्रतीत क्यों होता है? तो पृथ्वी के घूर्णन कक्ष की सीधी में होने के कारण। तारा बनने की प्रक्रिया का प्रारंभ किन गैसों से होता है? तो यह हाइड्रोजन व हीलियम से होता है। कृत्रिम उपग्रह में ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? तो सौर बैटरी होता है। आकाश का सबसे चमकीला सितारा कौन सा है? तो साइरस जो है आकाश का सबसे चमकीला सितारा है। ऑक्सीकरण की क्रिया में इलेक्ट्रॉन में क्या होता है? लाभ या हानि होता है? तो यह हानि होता है ऑक्सीकरण की क्रिया में। नोबल गैस किसी अन्य परमाणु से क्रिया क्यों नहीं करती है? क्योंकि इनकी बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसीलिए नोबेल गैस किसी ऐसे क्रिया नहीं करती है। पानी में साबुन घोलने से पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो पृष्ठ तनाव कम हो जाता है। मेलबोर्न क्रिकेट क्लब की स्थापना कब और कहाँ की गई थी? तो सत्रह सौ सतासी ईस्वी में इंग्लैंड में की गई थी। क्रिकेट के स्टंप की लंबाई कितनी होती है? तो 28 इंच होती है क्रिकेट के स्टंप की लंबाई। फुटबॉल से संबंधित सबसे प्राचीन क्लब है तो शेफील्ड फुटबॉल क्लब इंग्लैंड, जो उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में गठित हुआ था। क्रिकेट से संबंधित मेलबर्न स्टेडियम कहाँ अवस्थित है? तो यह ऑस्ट्रेलिया में है मेलबर्न स्टेडियम। हॉकी का ध्यानचंद स्टेडियम कहाँ है? तो यह लखनऊ में है। क्रिकेट के प्रसिद्ध खिलाड़ी शेन वार्न किस देश के हैं? तो यह ऑस्ट्रेलिया के हैं। अली शेर जो भारत का है उसका संबंध किस खेल से है? तो गोल्फ से था। गीत सेठी तथा माइकल फरेरा किस खेल के प्रसिद्ध खिलाड़ी है? यह है बिलियर्ड्स के खिलाड़ी है। फुटबॉल का सॉल्ट लेक स्टेडियम किस देश में है? तो भारत के में जो है कलकत्ता में अवस्थित है सॉल्ट लेक स्टेडियम। पत्रकारिता के क्षेत्र में विशिष्ट योगदान के लिए उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी का चमेली देवी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? तो बरखा दत्त को दिया गया था। भारतीय जनसंघ के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे। असम में एक ही दिन में 532 आतंकवादियों ने राज्यपाल के समक्ष आत्मसमर्पण किया था। वह राज्यपाल कौन थे? ये थे एस के सिन्हा थे। राष्ट्रमंडल पुरस्कार सम्मानित ग्राउंड बीनीथ हर फीट किस लेखक की कृति है? तो सलमान रश्दी की है।
होरी मुंशी प्रेमचंद्र किस उपन्यास का पात्र है? तो यह गोदान का है। ध्रुव स्वामी किस नाटककार की पात्र है? तो यह जयशंकर प्रसाद की है। पद्मावत की रचना किसने की थी? तो मलिक मोहम्मद जायसी जो था पद्मावत की रचना की थी। अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो जॉर्ज वाशिंगटन थे। स्वाधीनता संग्राम से संबंधित मराठा का संपादक कौन थे? तो बाल गंगाधर तिलक थे। भारत के निर्विरोध चुने जाए गए राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर संजीव नीलम रेड्डी जो थे निर्विरोध भारत के राष्ट्रपति बने थे। प्रिंस बिस्मार्क किस देश के एकता का साकार रूप देने व साम्राज्य स्थापना के लिए जाने जाते हैं? तो जर्मनी की। दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो औरंगजेब ने करवाया था मोती मस्जिद का निर्माण। वैदिक राजाओं द्वारा अपनी प्रजा से वसूल किए जाने वाले कर का क्या नाम था? तो बलि था। प्रसिद्ध गायत्री मंत्र किस सौरमंडलीय देवता को संबोधित किया है? तो सावित्री को संबोधित किया है। स्वतंत्रतोत्तर भारत में सबसे अधिक संख्या में हड़प्पा युगीन स्थलों की खोज किस राज्य में हुई है? तो यह गुजरात में हुआ है। आजीविका संप्रदाय के प्रतिपादक कौन थे? तो मखमली गोसाल थे। किस स्थान को बौद्ध धर्म की जन्मस्थली माना जाता है? सारनाथ को माना जाता है। लिंगायत संप्रदाय के अनुयायी किस देवता के उपासक थे? तो शिव के उपासक थे। किस चोल युगीन लेखक ने रामायण की रचना की जिसे तमिल साहित्य का महान शास्त्रीय ग्रंथ कहा जाता है? तो यह कंबन ने किया था। किस सुल्तान ने स्वयं को सिकंदर ए सानी अर्थात द्वितीय सिकंदर अभिहित किया था? अलाउद्दीन खिलजी। शिवाजी के पिता शाहजी भोसले मूलतः किस राज्य की राजसेवा में थे? तो यह अहमदनगर की राजसेवा में थे। यंग बंगाल आंदोलन का सूत्रपात किसने किया था? तो हेनरी विवियन डेरोजियो ने किया था। कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी द्वारा समर्थित किस प्रत्याशी को हराया था? तो पट्टाभी सीतारमैया को हराया था। महान स्वतंत्रता सेनानी रानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहाँ है? तो ग्वालियर में है। ब्रिटिश सेना में सेवारत भारतीय सैनिकों का पहला सैनिक विद्रोह कहाँ हुआ था? तो यह बेल्लोर में हुआ था, 1806 ईस्वी में हुआ था। लॉर्ड डलहौजी का वह कौन सा एकमात्र प्रशासकीय कदम था जिसका अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के विस्फोट में सर्वाधिक योगदान रहा? तो व्यापगत सिद्धांत था।
दिल्ली में सम्राट बहादुर शाह द्वितीय की सेना का सेना नायक कौन था? तो जनरल बख्त खां था। ब्रिटिश शासन थोपने के विरुद्ध भारत के किस भाग में ओखा मंडलों के बघेरों ने विद्रोह किया था? तो यह सौराष्ट्र में किया था। सर विलियम जोन्स ने सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में किस संस्था के स्थापित करने का श्रेय जाता है? तो बंगाल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना करने का श्रेय जाता है। मदनलाल ढिंगरा ने लंदन में किस अंग्रेजी अधिकारी की हत्या की थी? तो कर्जन वाइले की हत्या की थी मदनलाल ढिंगरा ने। अखिल भारतीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? तो श्रीमती एनी बेसेंट बनी थी। भार, भारतीय संविधान में वर्तमान में कितने अनुच्छेद तथा कितने अनुसूचियां हैं? तो 440 अनुच्छेद तथा 12 अनुसूचियां हैं। संविधान की प्रस्तावना में संशोधन करके क्या शब्द जोड़े गए हैं? तो पंथ निरपेक्ष, समाजवादी और अखंडता शब्द जोड़े गए हैं। वित्त विधेयक संसद के किस सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है? तो केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है वित्त विधेयक। राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? तो यह राज्यपाल में निहित होती है। कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा में कुल कितने सदस्य होने थे? तो तीन सौ नवासी सदस्य होने थे। संविधान सभा का गठन किसकी सिफारिश पर किया गया था? तो कैबिनेट मिशन योजना की सिफारिश पर किया गया था। भारतीय स्वाधीनता अधिनियम को किस दिन ब्रिटिश सम्राट की स्वीकृति मिली थी? 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को स्वीकृति मिली थी। जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय ब्रिटेन के किस दल की सरकार थी? तो लेबर पार्टी की सरकार थी। संविधान की प्रस्तावना में हमारे देश का कौन सा नाम उल्लेखित है? तो भारत, इंडिया। भारतीय संविधान कितने भागों में विभाजित है? तो 22 भागों में विभाजित है। एंडीज पर्वतमाला जो दक्षिण अमेरिका में है कि सर्वोच्च चोटी का क्या नाम है? तो इसकी सर्वोच्च चोटी का नाम है एकांगुआ है। संयुक्त राज्य अमेरिका की सबसे बड़ी उत्खनन की खान होम स्टोक किस राज्य में अवस्थित है? तो दक्षिणी डकोटा में अवस्थित है। रिहंद परियोजना किस राज्य से संबंधित है? तो यह उत्तर प्रदेश से संबंधित है रिहंद परियोजना। मैनी नॉट लाइन किन दो देशों के बीच सीमा रेखा है? तो मैनी नॉट जो है जर्मनी एवं फ्रांस के बीच सीमा रेखा है। जापान पहले किस नाम से जाना जाता था? तो निप्पन के नाम से जापान पहले जाना जाता था। सेंट लुइस नगर किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? तो मिसिसिपी और मिसौरी नदियों के संगम पर स्थित है सेंट लुइस नगर। विदर्भ किस राज्य का एक भाग का नाम रहा है? तो महाराष्ट्र का नाम विदर्भ रहा है। भू आकृति विज्ञान में किसका सांगोपांग वर्णन किया जाता है? तो भूपृष्ठ के प्राकृतिक लक्षणों का वर्णन किया जाता है भू आकृतिक विज्ञान में। देश की प्रमुख जीप निर्माता company Mahindra and Mahindra limited कहाँ अवस्थित है? यह पुणे में है। किस भारतीय नगर को अंतरिक्ष नगर स्पेस सिटी के उपनाम से जाना जाता है? तो बंगलौर को जाना जाता है।
C R I S I L का पूरा विस्तार क्या है? इसका पूरा विस्तार है credit rating information services of India limited है। शेयर बाजार में उस व्यक्ति को क्या कहा जाता है जो भविष्य में शेयर कीमतों में वृद्धि होने का अनुमान करता है और इसे देखते हुए भविष्य में बेचकर लाभ कमाने के उद्देश्य से शेयर की खरीदता है, तो उसे बुल कहते हैं। उदार मुद्रा सॉफ्ट करेंसी क्या होती है? वह मुद्रा जिसके अंतर्राष्ट्रीय बाजार में मांग की तुलना में आपूर्ति अधिक होती है। वर्तमान में भारत की राष्ट्रीय आय की गणना कौन करता है? तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन करता है। भारत में बेरोजगारी का प्रमुख स्वरूप क्या है? तो संरचनात्मक बेरोजगारी है। जी एट संगठन में सम्मिलित आठवां राष्ट्र कौन था? तो यह रूस था। राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में हुआ था और इसके अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। भारत की किस पंचवर्षीय योजना में प्राथमिकता को विकास से हटाकर प्रतिरक्षा की ओर केंद्रित किया गया था? तो तृतीय योजना में। शून्य आधारित बजट किसे कहते हैं? हर बार नए सिरे से बजट तैयार करना। भारत में किस राज्य में सर्वप्रथम रोजगार गारंटी कार्यक्रम चलाया गया था? तो महाराष्ट्र में चलाया गया था। पटाखों में लाल रंग किस तत्व की उपस्थिति के कारण होता है? तो एस्ट्रोसियम की उपस्थिति के कारण पटाखे में जो है लाल रंग होता है। फलों को पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो एथिलीन का प्रयोग जो होता है फलों को पकाने के लिए किया जाता है। फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पोमोलॉजी फलों का अध्ययन कहलाता है। मलेरिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो प्लीहा जो होता है मलेरिया से प्रभावित होता है। रक्त कोष में रक्त किस रसायन के साथ मिलकर रखा जाता है? तो सोडियम नाइट्रेट व डेक्सट्रेट के साथ मिलाकर रखा जाता है ब्लड बैंक में। मूत्र का पीला रंग किसके कारण होता है? यूरोक्रोम के कारण मूत्र का रंग पीला होता है। प्रकाश में ध्रुवण की घटना क्या सिद्ध करती है? प्रकाश की तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे ट्रांसवर्स वेव्स होती है। एक प्रकाश वर्ष होते हैं तो नौ दशमलव चार छः गुना दस के पावर बारह किलोमीटर होते हैं। सूर्य से तीसरा ग्रह है तो पृथ्वी जो है सूर्य से तीसरा ग्रह है। फोटोग्राफी में प्रयोग किए जाने वाला हाइपोबिलियन का रासायनिक नाम क्या है? तो सोडियम थायोसल्फेट है। I dare किसकी आत्मकथा है? तो यह किरण बेदी की आत्मकथा है। पाकिस्तान स्थित तलवंडी सिखों का पवित्र धर्म स्थल है, यह संबंधित है तो यह गुरु नानक देव से संबंधित है। ब्रोकिंग विंग किसकी प्रसिद्ध रचना है? तो यह सरोजिनी नायडू की रचना है। भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? गणेश वासुदेव मावलंकर थे। बहुत चर्चित दवा वियाग्रा का आविष्कार किसने किया था? तो डॉक्टर रोनाल्ड चिराग ने किया था।
विलियम बेंटिक के शासनकाल में ठगी का अंत करने का श्रेय किसको जाता है? तो यह कर्नल स्लीमैन को जाता है। वह एकमात्र एशियाई देश कौन सा है जिससे संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव चुने गए हैं? तो म्यांमार बर्मा से। संयुक्त राष्ट्र संघ की पहली महिला अध्यक्ष एक भारतीय थी, उसका नाम बताएं। तो विजय लक्ष्मी पंडित थी। इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? तो लियोन्स पेरिस में अवस्थित है। किस भारतीय लेखिका की पुस्तक फास्टिंग फिस्टिंग को उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी के बुकर पुरस्कार निर्णायकों की दूसरी सर्वश्रेष्ठ कृति माना है? तो अनीता देसाई की पुस्तक जो था। लक्षद्वीप की मुख्य भाषा क्या है? तो मलयालम जो है लक्षद्वीप की मुख्य भाषा है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय संयुक्त राष्ट्र संघ की एक सहयोगी संस्था है, वह किस देश में है? यह नीदरलैंड में है। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा के रचयिता कौन है? तो मोहम्मद इकबाल है इसके रचयिता। चक्रधर फेलोशिप किसके लिए दी जाती है? तो शास्त्रीय नृत्य के लिए दी जाती है। प्लेटो किसके शिष्य थे? तो प्लेटो सुकरात के शिष्य थे। सिक्योरिटी पेपर मिल कहाँ अवस्थित है? तो ये होशंगाबाद में अवस्थित है सिक्योरिटी पेपर मिल। विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? तो श्रीमती श्रीमावो भंडारनायके श्रीलंका की थी। ऐतिहासिक फिनिक्स फार्म कहाँ है? यह डरबन दक्षिण अफ्रीका में है। द अनटोल्ड स्टोरी के लेखक कौन है? जनरल कौल है। रामकृष्ण मिशन किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? स्वामी विवेकानंद के द्वारा रामकृष्ण मिशन प्रारंभ किया गया था। तीजन देवी का नाम किस प्रकार के संगीत से संबंधित है? तो लोकगीत से संबंधित है। ए ट्रेन टू पाकिस्तान इसी नाम के उपन्यास पर आधारित है, इसका लेखक कौन है? तो खुशवंत सिंह जो है ए ट्रेन टू पाकिस्तान के लेखक है। चमेली देवी पुरस्कार किस क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य करने के लिए प्रदान किया जाता है? तो पत्रकारिता के क्षेत्र में महिलाओं के लिए विशिष्ट उपलब्धि के लिए। मूर्ति देवी पुरस्कार प्रदान करने वाली संस्था है तो भारतीय ज्ञानपीठ यह पुरस्कार प्राप्त करती देती है। विक्रमशिला बौद्ध मठ की स्थापना किसने की थी? तो धर्मपाल ने किया था। दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ अवस्थित है? तो यह माउंट आबू में अवस्थित है। राजस्थान के कालीबंगा में सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं, वह किस जिले में है? तो वह गंगानगर जिले में अवस्थित है। मध्यकालीन भारत के किस शासक ने मजहर की घोषणा की थी? यह अकबर ने किया था। किस मुगल सम्राट ने सती प्रथा को रोकने का प्रयास किया था? अकबर ने किया था। दिल्ली के लाल किले का निर्माण किस मुगल शासक ने करवाया और इस किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? तो लाल किले का निर्माण दिल्ली का जो शाहजहां ने करवाया और इस किला में जो है मोती मस्जिद का निर्माण औरंगजेब ने करवाया था।
दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने राजधानी दिल्ली से बदलकर दौलताबाद करने का फैसला किया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने किया था, एमबीडी ने किया था। दीवाने कोही जिसकी स्थापना मोहम्मद बिन तुगलक ने की थी, किस विषय से संबंधित था? तो दीवाने कोही कृषि से संबंधित था। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में कारखाने की अनुमति खोलने का कौन दिया था? तो ये जहांगीर ने दिया था अनुमति। अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी के वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का अभिप्राय क्या था? भारतीय भाषाओं में समाचार पत्रों का प्रकाशन रोकना था। भारत की स्वतंत्रता संग्राम के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो क्लीमेंट इटली थे। लाहौर अधिवेशन में कांग्रेस ने अपना अपना लक्ष्य पूर्ण स्वराज घोषित किया। यह अधिवेशन किस वर्ष हुआ था? यह उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था। किस आंदोलन के साथ महात्मा गांधी ने भारतीय राजनीति में प्रवेश किया था? तो चंपारण आंदोलन उन्नीस सौ सत्रह के साथ भारत की राजनीति में प्रवेश किया था। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान अभिनव भारत क्या था? तो यह एक गुप्त उग्रवादी संगठन था अभिनव भारत। उन्नीस सौ आठ ईस्वी में किस स्वतंत्रता सेनानी को अलीपुर सेंट्रल जेल में फांसी दी गई? तो खुदीराम बोस को दी गई। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन उन्नीस सौ छह ईस्वी में कांग्रेस ने स्वराज को भारत के लोगों को लक्ष्य अंगीकार किया। इस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? तो दादा भाई नेहरू था। कांग्रेस के उन्नीस सौ छह का अधिवेशन जो कलकत्ता में हुआ था उसकी अध्यक्षता किया था। बाल गंगाधर तिलक को भारतीय असंतोष का जनक कहा था, किसने कहा था? तो वैलेंटाइन सिरोल ने कहा था। कम्युनल अवार्ड का निर्णय देते समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो रैमजे मैकडोनाल्ड था। जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किस भारतीय ने वाइसराय की कार्य परिषद से इस्तीफा दे दिया? तो सर शंकरन नायर ने इस्तीफा दे दिया था। इंडिया हाउस नामक हॉस्टल की स्थापना कहाँ की गई थी? तो लंदन में किया गया था। भारतीय संसद की कार्यवाही में बिना सदस्यता प्राप्त किए कौन भाग ले सकता है? तो भारत का महान्यायवादी ले सकता है, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। भारतीय संविधान के प्रावधानों को 26 जनवरी 1950 ईस्वी में लागू किया गया, लेकिन संविधान के कुछ प्रावधानों जैसे नागरिकता, चुनाव, अस्थायी संसद, अस्थायी और परिवर्ती प्रतिबंधों को तुरंत प्रभावी बनाया गया। इन्हें किस तिथि से लागू किया गया? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से लागू किया गया।
भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवाद और धर्म निरपेक्षता को किस संविधान संशोधन के अंतर्गत शामिल किया गया? तो बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया। भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के तहत छुआछूत को समाप्त किया गया है? तो अनुच्छेद सत्रह के अंतर्गत किया गया है। संघात्मक प्रणाली के उठे विवाद को सुलझाने के लिए संविधान में विशेष प्रावधान की व्यवस्था की गई है। इसके लिए सर्वोच्च न्यायालय को केंद्र और राज्यों के बीच संवैधानिक झगड़ों के निर्णय का अधिकार दिया गया है। संविधान किस अनुच्छेद के तहत इसका प्रावधान है? अनुच्छेद 131 के अंतर्गत इसका प्रावधान है। भारत में पंचायती राज अधिनियम कब लागू हुआ? तो 24 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी को लागू हुआ पंचायती राज अधिनियम। राज्यसभा के द्विवर्षीय चुनावों की अधिघोषणा कौन जारी करता है? तो निर्वाचन आयोग जारी करता है। किस राज्य के आरक्षण को नौवीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया? तो तमिलनाडु के आरक्षण को जो है आरक्षण संबंधी विधेयक को अनुसूची में सम्मिलित किया गया। राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? तो केंद्रीय मंत्रिमंडल तैयार करता है। पंचायत के चुनाव कराने का निर्णय कौन लेता है? तो राज्य सरकार के द्वारा निर्णय लिया जाता है। काराकोरम राजमार्ग किन दो देशों को जोड़ता है? पाकिस्तान और चीन को जोड़ता है। पख्तूनिस्तान क्षेत्र किस देश में है? तो यह अफगानिस्तान में है। ब्यून ब्यूनस आयर्स किस देश की राजधानी है? तो यह अर्जेंटीना की राजधानी है। उत्तरी गोलार्ध में व्यापारिक पवनें किस दिशा में बहती है? तो उत्तर पूर्व की दिशा में उत्तरी गोलार्ध में व्यापारिक पवनें बहती है। बहुचर्चित सरदार सरोवर परियोजना किस राज्य में है? तो यह गुजरात में अवस्थित है। शारजाह कहाँ है? तो यह संयुक्त अरब अमीरात यूएई में है। आकाश में सबसे अधिक चमकदार तारा है तो सीरियस जो है सबसे अधिक चमकदार तारा है। अफ्रीकी देश घाना का पुराना नाम क्या था? तो गोल्ड कोस्ट था घाना का पुराना नाम। वोल्गा नदी किस सागर में गिरती है? तो यह कैस्पियन सागर में वोल्गा नदी गिरती है। गोबी रेगिस्तान कहाँ अवस्थित है? तो यह मंगोलिया में अवस्थित है। सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने किया था? तो ज्योतिबा फुले जो था सत्यशोधक समाज की स्थापना किया था। ऋग्वेद में सबसे अधिक मंत्र किस देवता की स्तुति में लिखे गए हैं? तो इंद्र की स्तुति में लिखे गए हैं। पेशावर किस सम्राट के शासनकाल में बौद्ध सभ्यता का प्रसिद्ध केंद्र था? तो कनिष्क के शासनकाल में। मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में अंतिम दिनों में दक्षिणी भारत में किन दो विशाल स्वतंत्र राज्यों का उदय हुआ? तो विजयनगर तथा बहमनी साम्राज्य का उदय हुआ था। खानवा के युद्ध में मेवाड़ को पराजित करने वाला शासक कौन था? तो यह बाबर था। दास वंश को समाप्त कर खिलजी वंश की आधारशिला किसने रखी थी? तो जलालुद्दीन खिलजी ने रखी थी।
कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। भारत पर आक्रमण करने के लिए 1524 ईस्वी में बाबर को लोदी वंश के किन दो सरदारों ने आमंत्रित किया था? तो आलम खां लोदी और दौलत खां लोदी जो था बाबर को आमंत्रित किया था। सत्रह सत्तावन ईस्वी में अलीनगर की संधि किनके मध्य हुई थी? तो सिराजुद्दौला और लॉर्ड क्लाइव के मध्य हुआ था। किस एक्ट के अंतर्गत कलकत्ता सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी? तो रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के अंतर्गत कलकत्ता उच्च न्यायालय की स्थापना हुआ था। अठारह सौ सत्तावन की स्वतंत्रता संग्राम के स्वतंत्रता सेनानी नाना साहब कौन थे? तो पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र थे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में मुगल सम्राट बहादुर शाह की सेनाओं का नेतृत्व किसने किया था? तो बख्त खान ने किया था। भारत से ब्रिटेन होने वाली संपदा की निकासी के सिद्धांत का प्रतिपादन सर्वप्रथम किसने किया था? तो दादा भाई नौरोजी ने किया था। भारत सेवक समाज की स्थापना कब हुई और इसके संस्थापक कौन थे? तो 1905 ईस्वी में हुई थी। गोपाल कृष्ण गोखले इसके संस्थापक थे। बाल गंगाधर तिलक पर अठारह सौ संतानवे ईस्वी में किस आधार पर मुकदमा चलाया गया था? तो राजद्रोह के आधार पर जो अठारह सौ संतानवे ईस्वी में मुकदमा चला था। तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को भारत में कौन सी सर्वाधिक त्रासदी घटी थी? तो जालियांवाला बाग हत्याकांड घटी थी, हुई थी। उन्नीस सौ छह ईस्वी में लंदन में अभिनव भारत की स्थापना किसने की थी? तो विनायक दामोदर सावरकर ने किया था, बी डी सावरकर जिसको हम लोग कहते हैं। असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत का वायसराय कौन थे? तो चेम्सफोर्ड थे। गांधी जी ने दांडी यात्रा क्यों की थी? तो नमक कर के विरोध में जो थे गांधी जी दांडी यात्रा किए थे। उनासीवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? तो अनुसूचित जाति व जनजाति लोगों को लोकसभा व राज्य की विधानसभा में आरक्षण से संबंधित है। संविधान सभा से मुस्लिम लीग के बहिष्कार का प्रमुख कारण क्या था? तो मुस्लिम लीग मुसलमानों के लिए एक अलग संविधान सभा बनाना चाहती थी। संसद द्वारा बनाए गए किसी विधेयक या अनुच्छेद 145 के अधीन बनाए गए नियमों के उपबंध के अधीन रहते हुए उच्चतम न्यायालय को अपने द्वारा सुनाए गए निर्णय या दिए गए आदेशों का पूर्व विलोकन करने की शक्ति होगी। यह व्यवस्था संविधान किस अनुच्छेद में निहित है? तो यह संविधान के अनुच्छेद एक सौ सैंतीस में निहित है। संविधान के निर्माण की दिशा में उल्लेखनीय योगदान देने वाले उद्देश्य प्रस्ताव का संबंध किससे था? तो यह था पंडित जवाहरलाल नेहरू से था उद्देश्य प्रस्ताव। संविधान की प्रस्तावना में वर्णित लोकतंत्र को किस रूप में स्वीकार किया गया था? तो सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक लोकतंत्र के रूप में स्वीकार किया गया था।
भारत के प्रथम राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का निर्वाचन किसने किया था? तो संविधान सभा ने किया था। उद्देश्य प्रस्ताव में वर्णित विचारों को संविधान सभा ने संविधान किस भाग में स्थान दिया है? तो यह प्रस्तावना में स्थान दिया है। मौलिक अधिकारों की सुरक्षा हेतु न्यायालय कितने प्रकार के रिट जारी करता है? तो पांच प्रकार के रिट जारी करता है। किस समिति के सिफारिश के आधार पर संविधान में मौलिक कर्तव्यों से संबंधित प्रावधानों की व्यवस्था की गई? तो स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर किया गया। बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर से क्या मापते हैं? तो क्षणिक आवेश मापते हैं। किसी सेल को खुले चक्र पर कब कहा जाता है? जब उससे कोई विद्युत धारा नहीं ली जा रही हो। शंट का अस्थायी रूप से उपयोग किस यंत्र में किया जाता है? तो अमीटर में उपयोग किया जाता है शंट का। पॉजिट्रॉन किसका प्रतिकण है? तो यह इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण है। कोशिका का पावर हाउस किसे कहते हैं? तो माइटोकॉन्ड्रिया का कोशिका का पावर हाउस कहते हैं। रक्त कोष में रक्त किस रसायन के साथ मिलाकर रखा जाता है? तो सोडियम नाइट्रेट व ट्रेक्स्ट्रेट के साथ मिलाकर रखा जाता है। कॉपर सल्फेट को अन्य किस नाम से आमतौर पर जाना जाता है? तो ब्लू विट्रॉल के नाम से जाना जाता है। कंप्यूटर से संबंधित शब्द कोबोल का क्या अर्थ है? तो कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज है। महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार के किस निर्णय को पोस्ट डेट चेक कहकर ठुकरा दिया था? तो क्रिप्स मिशन को। रेहला नामक पुस्तक किस विदेशी आक्रमणकारी द्वारा लिखी गई? तो इब्न बतूता के द्वारा रेहला पुस्तक लिखा गया। 1907 ईस्वी के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो है गर्मपंथी एवं नरमपंथी के बीच मिलान कब हुआ? तो 1916 ईस्वी में हुआ था। मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? तो त्वचा जो होता है सबसे बड़ा अंग होता है। दिल्ली में स्थित किला एक कुहना मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो शेरशाह ने करवाया था। अकबर के दरबार में सबसे प्रसिद्ध हिंदी कवि कौन थे? तो अब्दुर रहीम खान खाना थे। मलिक काफूर के विरुद्ध लड़ने वाले वारंगल के काकतीय शासक कौन थे? तो प्रताप रुद्रदेव थे। कैरेट एंड स्टिक की नीति अपनाने वाले लॉर्ड मिंटो किसके बाद इस पद पर आए थे? तो लॉर्ड कर्जन के बाद जो है लॉर्ड मिंटो भारत आए थे। अस्थायी भू बंदोबस्त किस गवर्नर जनरल ने और कहाँ आरंभ किया था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस जो था बंगाल में आरंभ करवाया था अस्थायी भू बंदोबस्त। सासाराम बिहार में किस शासक का मकबरा है? यह शेरशाह सूरी का मकबरा जो है सासाराम में है। अष्टांग मार्ग का पालन करने की शिक्षा किसने दी थी? तो गौतम बुद्ध ने दिया था। टीपू सुल्तान के शासनकाल में मैसूर की राजधानी कहाँ थी? तो श्रीरंगपट्टम थी। सर्वप्रथम किस शासक ने आगरा को अपनी राजधानी बनाया था? तो सिकंदर लोदी जो है अपनी राजधानी जो है आगरा को बनाया था। वैशाली किस प्राचीन राज्य की राजधानी थी? तो लिच्छवी राज की राजधानी वैशाली थी।
यह किसकी उद्घोषणा थी कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, इसे मैं लेकर रहूंगा? बाल गंगाधर तिलक का था। महात्मा गांधी ने भारत में प्रथम सत्याग्रह किस स्थान पर किया था? तो चंपारण बिहार में किया था। गांधी इरविन समझौते के परिणाम स्वरूप किस आंदोलन को वापस लिया गया? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन को वापस लिया गया। कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की घोषणा किस अधिवेशन में की थी? लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में किया था। बाल गंगाधर तिलक कितनी बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे? तो वो एक बार भी नहीं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। एशियाटिक सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? तो विलियम जोन्स जो थे एशियाटिक सोसाइटी के संस्थापक थे। पाकिस्तान की मांग किस वर्ष की गई? तो उन्नीस सौ चालीस ईस्वी में पाकिस्तान की मांग की गई थी। मुस्लिमों के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था का प्रावधान पहली बार किस एक्ट में किया गया था? उन्नीस सौ नौ के एक्ट में किया गया था। अध्यक्षीय संबोधन के समय किस कांग्रेस अध्यक्ष ने हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि लागू करने की वकालत की थी? तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने किया था। पुन्नप्रा वयलार का किसान आंदोलन किस प्रदेश में हुआ था? यह हुआ था केरल में हुआ था। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाने का प्रावधान है? तो अनुच्छेद 124 में है। भारत का संसदीय प्रजातंत्र किस देश से प्रभावित है? तो यह ब्रिटेन से है। संविधान सभा द्वारा संविधान का प्रारूप कब स्वीकृति किया गया? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकृति किया गया। सर्वप्रथम किस अधिनियम के द्वारा भारत में उत्तरदायी शासन व्यवस्था की स्थापना की गई? तो उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम के द्वारा। जम्मू कश्मीर भारत संघ का एक ऐसा राज्य है जिसका अपना पृथक संविधान है। यह संविधान किस वर्ष अंगीकार एवं लागू किया गया था? तो यह उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में लागू किया गया था। परंतु अब जम्मू कश्मीर जो है भारत जो है इसको अब इसको विशेष राज्य के दर्जा से अब खंडित कर दिया गया है। अनुच्छेद तीन सौ सत्तर अब समाप्त कर दिया है। भारतीय संविधान के सर्वोत्तम प्रकृति है तो एकात्मक लक्षणों से युक्त संघात्मक है। संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? तो भाग तीन को जो है मैग्ना कार्टा कहा जाता है। भारत के शासनाध्यक्ष का संबोधन किसके लिए किया जाता है? तो प्रधानमंत्री के लिए किया जाता है। उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो न्यायमूर्ति फजल अली थे। प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण किस अनुच्छेद के तहत प्राप्त है? अनुच्छेद 21 के तहत प्राप्त है। कैलिफोर्निया की जलवायु किस वर्ग की जलवायु में आती है? तो यह भूमध्य सागरीय जलवायु के अंतर्गत आती है। बेरिंग जल संधि जो है किन दो देशों को अलग करती है? तो यह अलास्का तथा रूस को अलग करती है। बिहार का सिंदरी शहर किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो यह रासायनिक खाद उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। राजमुंद्री में कौन सा केंद्रीय शोध संस्थान है? तो केंद्रीय तंबाकू शोध संस्थान है राजमुंद्री में।
भारत में साइलेंट वैली प्रोजेक्ट किस राज्य में है? तो यह केरल में है। लक्षद्वीप संरचना की दृष्टि से कैसा द्वीप है? तो यह प्रवाल द्वीप है लक्षद्वीप। पेरियार जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? तो यह केरल में है पेरियार जल विद्युत परियोजना। नॉट किसका मात्रक है? तो वायु की गति का मात्रक नॉट है। कोरबा का एल्युमिनियम उद्योग किस राज्य में अवस्थित है? तो कोरबा एल्युमिनियम उद्योग मध्य प्रदेश में अवस्थित है। अंकलेश्वर तेल क्षेत्र किस राज्य में है? तो यह गुजरात में है। देश में पहली बार किस एयरलाइंस ने ई टिकटिंग की शुरुआत की थी? तो सहारा एयरलाइंस ने किया था। कृषि कर का सुझाव किसने रखा था? तो वित्त आयोग ने रखा था। Unit trust of India UTI की स्थापना कब हुआ था? तो उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में यूटीआई की स्थापना हुआ था। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में आरबीआई का राष्ट्रीयकरण हुआ था। किस पंचवर्षीय योजना में आत्मनिर्भरता का लक्ष्य रखा गया था? तो चौथी पंचवर्षीय योजना में रखा गया था। किस पंचवर्षीय योजना को योजना पूरी होने से एक वर्ष पूर्व ही समाप्त कर दिया गया? तो पांचवी पंचवर्षीय योजना को है अपनी जो है पूर्ण होने से एक साल पहले ही समाप्त कर दिया गया। समन्वित ग्रामीण विकास योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई थी? तो उन्नीस सौ अठहत्तर उन्नीस सौ उनासी में प्रारंभ किया गया था। पृथ्वी की आयु किस विधि से ज्ञात किया जाता है? तो यूरेनियम डेटिंग विधि से पृथ्वी की आयु निर्धारित किया जाता है। यजु संहिता में सबसे बाद की संहिता कौन सी है? तो वाजसनेयी संहिता है। किस पश्चिमी विद्वान ने रोम से भारत में सोने के निर्गमन पर दुख प्रकट किया था? तो प्लिनी ने किया था। भारत में खरोष्ठी लिपि को किसने स्थापित किया था? तो ईरानियों जो था भारत में खरोष्ठी लिपियों को स्थापित किया था। गोधन को अंदा, वंदा, सुखदा कहा गया है, तो यह सुत्त निपात में। चिरांद में लाल व काले मृदभांड काल का संबंध किस धातु से है? तो यह लोहा से है। संपन्न व धनी किसानों को संगम साहित्य में क्या कहा जाता था? तो वेल्लाल कहा जाता था। ऋग्वेद में अघन्या शब्द का इस्तेमाल किसके लिए हुआ है? तो दूध देने वाली गाय के लिए हुआ है। खिलजी शासन के दौरान निर्मित वस्तुओं तथा बाहर के प्रदेशों, अधीनस्थ राज्यों और विदेशियों से आने वाले माल के बाजार को क्या कहा जाता था? तो सराय ए अदल कहा जाता था। तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था जिसके शासनकाल में तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में तुर्क तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया था और लूटपाट की? तो नसरुद्दीन मोहम्मद के शासनकाल में। किस मुगल सम्राट का संबंध लाल कुमारी नामक वेश्या से था? तो जहानदार शाह का संबंध था।
अंजुमन ए मुहिबान वतन के संगठन की स्थापना किसने की थी? तो सरदार अजीत सिंह ने किया था। कांग्रेस के किस अधिवेशन में मुद्रा नीति में सुधार की मांग की गई थी? तो यह इलाहाबाद अधिवेशन अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में किया गया था। नमक आंदोलन से संबंध घरसान आंदोलन का आंखों देखा हाल किस अमेरिकी पत्रकार ने वर्णित किया है? तो बेब मिलर ने किया है। हैदर अली ने किस स्थान पर अपना शास्त्रागार स्थापित किया था? तो डिंडीगुल में स्थापित किया था। अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के विषय में यह कथन किसका है कि क्रांति मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना के लिए एक षड्यंत्र था? तो जेम्स आउट्राडम था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अनुरोध पर तेरह सौ अड़तीस ईस्वी में एक राष्ट्रीय योजना समिति का गठन किया गया था। उसके माध्यम थे पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। वो प्रसिद्ध क्रांतिकारी कौन था जो ब्रिटिश साम्राज्यवाद को जर्मन साम्राज्यवाद से बेहतर समझता था? तो लाला हरदयाल था। राजा महेंद्र प्रताप सिंह द्वारा गठित अंतरिम सरकार के प्रधानमंत्री कौन थे? तो बरकतुल्ला था। भारत सरकार ने उन्नीस सौ छप्पन में संविधान के किस संशोधन द्वारा जम्मू कश्मीर राज्य को भारत का प्रांत बनाया था? तो सातवां संविधान संशोधन के द्वारा। भारतीय जनता पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में भारतीय जनसंघ के रूप में किसके नेतृत्व में हुई थी? तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नेतृत्व में हुई थी। किसी सदस्य द्वारा सरकार की किन्हीं विशेष नीतियों या कार्रवाइयों की आलोचना के उद्देश्य से लाए गए प्रस्ताव को क्या कहा जाता है? तो निंदा प्रस्ताव कहा जाता है। संविधान के ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज संस्थाओं में सम्मिलित किए गए विषयों की संख्या कितनी है? तो उनतीस विषय है। सिनिलोचू पर्वत शिखर किस राज्य में है? तो यह सिक्किम राज्य में अवस्थित है। हाथी घास किस प्रदेश में उगती है? तो यह सवाना के प्रदेश में हाथी घास उगती है। पृथ्वी के किस बिंदु पर किसी वस्तु का भार सर्वाधिक होता है? तो यह ध्रुवों पर होता है। लघु ज्वार के समय सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी की स्थिति क्या होती है? तो यह समकोण पर होता है, नब्बे डिग्री पर होता है। पनियान व इरुला जनजाति किस राज्य में निवास करती है? यह केरल में निवास करती है। कौन सा ग्रह हरे प्रकाश को उत्सर्जित करता है? यह यूरेनस उत्सर्जित करता है हरा प्रकाश। विश्व का सबसे व्यस्तम समुद्री मार्ग कौन सा है? तो उत्तरी अटलांटिक मार्ग है। उस सागर का नाम क्या है जिसकी सीमा तीन महाद्वीपों को छूती है? तो वह भूमध्य सागर है। मॉरिस शब्द किस देश के आदिवासी लोगों के लिए प्रयुक्त होता है? तो यह न्यूजीलैंड के आदिवासी के लिए मॉरिस शब्द प्रयुक्त होता है। भारत में गिलनाइट कोयला का सर्वाधिक उत्पादन कौन सा राज्य करता है? तो यह तमिलनाडु करता है।
किस अभिलेख से अशोक को पहचाना गया है? तो मास्की अभिलेख से जो है अशोक को पहचाना गया है। देवपतन तथा कश्मीर के श्रीनगर की स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता है? यह अशोक को जाता है। सिंधुकालीन सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ से मिली है? तो यह सुरकोटडा से मिला है। किस मुगल शासक को रंगीला के नाम से जाना जाता है? तो मोहम्मद शाह रंगीला बादशाह को रंगीला बादशाह के रूप से जाना जाता है। चंदेल वंश का संस्थापक कौन था? तो यशोवर्मन था। मुद्रा राक्षस किसकी रचना है? तो विशाख दत्त की रचना है मुद्रा राक्षस है। किस शक शासक ने सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण करवाया था? तो रुद्रदमन प्रथम जो था सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण करवाया था। प्रसिद्ध पेशवा वंश के प्रथम पेशवा कौन था? तो बालाजी विश्वनाथ था। बादरायण का ब्रह्मसूत्र किस दर्शन से संबंधित है? तो यह वेदांत से संबंधित है। बुद्ध की प्रथम प्रतिमा बनाने के श्रेय किस कला को दिया जाता है? तो यह मथुरा कला को दिया जाता है। जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर कौन थे? तो ऋषभदेव थे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय किस धर्म का प्रमुख मंत्र है? तो यह वैष्णव संप्रदाय का प्रमुख मंत्र है। साइमन कमीशन की स्थापना किस क्षेत्र में सुधार हेतु रिपोर्ट देने के लिए की गई थी? तो संवैधानिक एवं प्रशासनिक क्षेत्र में सुधार देने हेतु इसका गठन किया गया था। स्वतंत्रता आंदोलन काल में जमींदारों के विरुद्ध में मोपला आंदोलन किस राज्य में हुआ था? तो यह मोपला विद्रोह केरल राज्य में हुआ था। लोकमान्य तिलक की चिता भस्म को सिर पर लगाते हुए यह किसने प्रतिज्ञा ली थी कि प्राण देकर भी लोकमान्य के राज्य के मंत्र को मैं पूरा करूंगा? तो यह महात्मा गांधी ने कहा था। मेरे शरीर पर पड़ी हुई एक एक चोट ब्रिटिश साम्राज्य की सब मंजूषा की कील होगी, यह किसने कहा था? तो यह लाला लाजपत राय ने कहा था। 1906 ईस्वी में कलकत्ता अधिवेशन में कांग्रेस का अध्यक्ष किसे बनाया गया था? तो दादा भाई नेहरू जी को बनाया गया था। कैसर ए हिंद की उपाधि किसे मिली थी? तो महात्मा गांधी को मिला था। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो 3 मार्च 1931 ईस्वी को गांधी इरविन समझौता हुआ था। स्वराज दल के जन्मदाता देशबंधु चितरंजन दास की मृत्यु कब हुई थी? तो जून 1925 ईस्वी में हुआ था। उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में कांग्रेसी मंत्रिमंडलों ने किस प्रमुख कारण से त्यागपत्र दिया था? तो विश्व युद्ध में बगैर भारतीयों से पूछकर भारत को शामिल करने के कारण इस्तीफा दे दिया था। महात्मा गांधी ने कब नागपुर अधिवेशन में असहयोग आंदोलन प्रारंभ करने का विचार रखा था? तो सितंबर 1920 में रखा था।
स्वतंत्र भारत में राज्यसभा के प्रथम सभापति कौन थे? तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। भारतीय संघ का राष्ट्रपति किसके परामर्श से कार्य करता है? तो प्रधानमंत्री के परामर्श से कार्य करता है। किस संवैधानिक संशोधन द्वारा यह तय किया गया है कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की राय मानने के लिए बाध्य होगा? तो यह बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। भारत की संघीय कार्यपालिका का स्वरूप मिलता जुलता है, तो यह इंग्लैंड से मिलता जुलता है। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का संबंध किससे है? तो किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू होने से है। जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन कब हुआ था? तो सितंबर 1946 ईस्वी में हुआ था। संविधान सभा में किस प्रांत के प्रतिनिधि सर्वाधिक थे? तो संयुक्त प्रांत के प्रतिनिधि सर्वाधिक थे। प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। पंचायत का चुनाव कराने के निर्णय कौन लेता है? तो राज्य सरकार लेता है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का वर्णन है? तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में है। किसने कहा है कि आयरलैंड के राष्ट्रपति की तरह भारत का राष्ट्रपति भी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के उल्लंघन होने पर संशोधन विधेयक पर अपनी स्वीकृति नहीं दे सकता है? तो दुर्गादास बसु ने कहा था। एक डिग्री देशांतर के लिए सर्वाधिक दूरी कहाँ पर होगी? तो यह भूमध्य रेखा पर होगी। भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी रेखा सीमा निर्धारण करता है? तो रेड क्लिफ रेखा जो है सीमा निर्धारण करता है। नीलगिरी पहाड़ियों में किन किन पहाड़ी श्रेणियों का मिलान होता है? तो पश्चिमी घाट तथा पूर्वी घाट पर्वत श्रेणियों का मिलान होता है। दो ज्वारों के बीच कितना समय अवधि का अंतर होता है? तो बारह घंटा छप्पन मिनट का अंतर होता है दो ज्वारों के बीच। कील नगर किस देश में स्थित है? तो यह जर्मनी में अवस्थित है। स्वेज नहर किन दो समुद्रों को जोड़ती है? तो यह लाल सागर एवं भूमध्य सागर को जोड़ती है। विश्व में सर्वाधिक तापांतर किस जलवायु क्षेत्र में पाया जाता है? तो यह टैगा जलवायु क्षेत्र में पाया जाता है। सूर्य का मध्य भाग क्या कहलाता है? तो प्रकाश मंडल कहलाता है। हैदराबाद एवं सिकंदराबाद के बीच कौन सी झील है? तो यह हुसैन सागर झील है हैदराबाद एवं सिकंदराबाद के बीच। पाक जलमरुद्ध किन दो देशों को अलग करता है? तो भारत और श्रीलंका को अलग करता है। भारतीय औद्योगिक वित्त निगम आईएफसीआई की स्थापना कब की गई थी? तो 1948 ईस्वी में किया गया था। भारत में लीड बैंक योजना कब प्रारंभ की गई? तो उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में प्रारंभ की गई थी। विश्व बैंक की उदार ऋण प्रदान करने वाली खिड़की किसे कहते हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ को कहते हैं।
ग्रामीण युवा रोजगार हेतु प्रशिक्षण कार्यक्रम ट्राइसेम की शुरुआत कब हुई थी? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनासी ईस्वी को हुआ था। सार्वजनिक क्षेत्र कहलाता है देश के आर्थिक क्रियाकलाप का वह भाग जो सरकार के कार्य क्षेत्र के अंतर्गत आता है। किस पंचवर्षीय योजना का निर्माण हेरोडोमर मॉडल पर आधारित था? तो प्रथम पंचवर्षीय योजना का जो था। गंधक के साथ रबर को गर्म करने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो वल्गीकरण कहते हैं। बैक्टीरियोफेज क्या है? तो बैक्टीरिया का परजीवी वायरस है। रेडियो एक्टिविटा में बीटा किरणें होती है तो ऋणावेशित होती है। कांच पर लिखने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो हाइड्रोजन फ्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? तो 24 कैरेट का होता है। किसी चालक के सिरे के बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है, यह नियम है, तो यह ओम का नियम है। स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तन करने वाला एंजाइम है तो एमिलेस है। परमाणु घड़ी किस प्रभाव के अंतर्गत कार्य करती है? तो पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव के अंतर्गत कार्य करती है। प्रत्येक पदार्थ में उसके द्रव्यमान के कारण ऊर्जा भी होती है, यह सिद्धांत किस वैज्ञानिक ने प्रतिपादित किया था? यह आइंस्टीन ने प्रतिपादित किया था। आग लगाने वाला नपाम बम में आग उत्पन्न करने वाला मुख्य पदार्थ कौन सा होता है? तो नेफ्थोनेट पामिटेट होता है। मानव शरीर में सबसे बड़ी अस्थि का क्या नाम है? तो फीमर जो होता है सबसे बड़ी अस्थि होता है। हवाई जहाज को बनाने में कौन से फाइबर का प्रयोग किया जाता है? तो कार्बन फाइबर का प्रयोग किया जाता है। जल के प्रवाह में कौन सा नियम लागू होता है? तो बर्नौली का नियम लागू होता है जल के प्रवाह में। वायु में ध्वनि का वेग किस अवस्था में बढ़ जाता है? तो आर्द्रता बढ़ जाने पर बढ़ जाता है। आंसू में कौन सा एंजाइम होता है जिससे जीवाणु मर जाते हैं? तो लाइसोजाइम होता है। लाल त्रिकोण किसका प्रतीक चिन्ह समझा जाता है? यह परिवार नियोजन का प्रतीक चिन्ह समझा जाता है। मीरा सेठ समिति किस क्षेत्र से संबंधित है? तो यह हथकरघा से संबंधित है। किसने कहा था स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, इसे मैं लेकर रहूंगा? तो बाल गंगाधर तिलक ने कहा था। पाप से डरो पानी से नहीं, किसकी उक्ति है? तो यह महात्मा गांधी की उक्ति है। विश्व की वह कौन सी पहली महिला है जो किसी देश की प्रधानमंत्री बनी? तो श्रीमती सिरिमासो भंडारनायके जो श्रीलंका के प्रधानमंत्री बनी थी। अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो जॉर्ज वाशिंगटन थे। स्वतंत्र पाकिस्तान के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो मोहम्मद अली जिन्ना थे। अलमट्टी बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो यह महानदी पर बनाया गया है।
भारत में सर्वप्रथम हवाई डाक सेवा की शुरुआत कब हुई थी? तो 1911 ईस्वी में हुई थी। गोल्डन गर्ल किस प्रख्यात महिला की आत्मकथा है? तो यह पीटी उषा की है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिम वर्ष के रूप में मनाया था? तो उन्नीस सौ बिरानवे को मनाया था। किस देश के डाक टिकट पर हेल्वेसिया लिखा होता है? तो स्विट्जरलैंड के डाक टिकट पर लिखा होता है। हिंदू में, हिंदी में जो होता है आशु लिपि का जन्मदाता कौन है? तो निष्कामेश्वर मिश्र है। कालिदास द्वारा संस्कृत में रचित अभिज्ञान शकुंतलम का अंग्रेजी में सर्वप्रथम किसने अनुवाद किया था? तो सर विलियम जोन्स ने किया था। किस राज्य का सचिवालय भवन राइटर्स बिल्डिंग के नाम से जाना जाता है? यह पश्चिम बंगाल का सचिवालय भवन जाना जाता है। वर्ष 1961 ईस्वी में स्थापित वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय गलांड में है। केली गोपाल या कृष्ण लीला किस राज्य का लोक नृत्य है? यह असम का है। विश्व के प्रथम कृत्रिम उपग्रह स्पुतनिक का पूरा नाम क्या है? तो इस्कुतु नेबी स्पुतनिक है। सेमफैक्स क्या है? तो भूतपूर्व सैनिकों के लिए पुनर्वास योजना है। भारतीय युद्ध स्मारक का पुरातत्व संग्रहालय कहाँ अवस्थित है? तो यह नई दिल्ली में है। भारत में परिवार नियोजन कार्यक्रम आधिकारिक रूप से किस वर्ष शुरू किया गया था? उन्नीस सौ बावन ईस्वी में शुरू किया गया था। केंद्रीय अंग्रेजी तथा विदेशी भाषा संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो यह नई दिल्ली में अवस्थित है। मुडिया जनजाति भारत के किस प्रदेश में मुख्य रूप से निवास करती है? तो यह मध्य प्रदेश में निवास करती है। भारत में सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? तो यही वर्तमान में जो है भील है। पिरामिडाकार विमान जो है किस शैली के मंदिरों का खास अंग है? तो यह द्रविड़ शैली के मंदिरों का खास अंग है पिरामिडाकार विमान। ऋग्वैदिक काल में सबसे महत्वपूर्ण देवता था इंद्र। ऋग्वैदिक युग में प्रचलित लोकप्रिय शासन प्रणाली क्या थी? यह गणतंत्रात्मक शासन प्रणाली थी। अक्ता, जिसको हम लोग कहते हैं इक्ता प्रणाली स्थापित करने का श्रेय किस सुल्तान को जाता है? तो यह इल्तुतमिश को जाता है। भारत के किस सम्राट ने चीन की सेना को परास्त किया था? तो कनिष्क ने किया था। महारानी विक्टोरिया ने भारत की महारानी की उपाधि किस वर्ष धारण की थी? तो 1877 ईस्वी में भारत की महारानी धारण की थी। लॉर्ड डलहौजी ने अपहरण की नीति के अंतर्गत सर्वप्रथम किस राज्य को अंग्रेजी साम्राज्य में मिलाया था? तो सतारा को मिलाया था। सिविल सेवाओं में प्रतियोगी परीक्षाओं के माध्यम से भर्ती करने का नियम कब बना? तो अठारह सौ तिरपन ईस्वी में बना। गुरु अर्जुन देव के वध के पश्चात कौन गुरु बने? तो गुरु गोविंद सिंह बने। होयसाल राज किस प्रदेश में स्थित था? यह कर्नाटक में स्थित था।
गांधी जी ने किस आंदोलन के समय करो या मरो का नारा दिया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय दिया था। किस नेता को भारत का बिस्मार्क कहा जाता है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। मन्मथनाथ गुप्ता को किस कांड में सम्मिलित होने के लिए 10 वर्ष की सजा हुई थी और अल्प आयु होने के कारण फांसी की सजा नहीं हुई थी? तो काकोरी रेल डकैती कांड के में सम्मिलित होने के कारण। ठीक उस समय जब जन उत्साह अपनी पराकाष्ठा पर था, पीछे हटने को आदेश देना राष्ट्रीय विपत्ति से कुछ कम नहीं था। सुभाष चंद्र बोस का यह कथन किस आंदोलन के संबंध में था? असहयोग आंदोलन के संबंध में था। खिलाफत आंदोलन के संदर्भ में खिलाफत का प्रश्न क्या था? तो टर्की के सुल्तान के प्रति व्यवहार का प्रश्न था। नमक कर के विरोध में गांधी जी ने क्या किया? तो दांडी की यात्रा तथा प्रतीक के रूप में नमक बनाकर कानून का उल्लंघन किया। चौरी चौरा कांड के समय वायसराय के कार्यकाल की घटना है, तो लॉर्ड रीडिंग के कार्यकाल के समय ये घटना हुई था। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो 1931 ईस्वी में हुआ था। बिहार के महान स्वतंत्रता सेनानी कुंवर सिंह किस रियासत से संबंधित थे? तो जगदीशपुर रियासत से संबंधित थे। सुरमा घाटी का किसान आंदोलन किस प्रदेश से संबंधित रखता है? ये असम से रखता है। राष्ट्रपति कितने एंग्लो इंडियन सदस्य को जो है लोकसभा में मनोनीत करते हैं? तो दो को करते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की आयु कितनी वर्ष होती है? तो पैंसठ वर्ष होती है। उपराष्ट्रपति के चुनाव में प्रधानमंत्री कब मतदान का अधिकारी नहीं होता है? जब वह संसद का सदस्य नहीं हो। राज्यपाल अपने विवेकाधीन कृत्यों के अनुपालन में किसके नियंत्रण के अधीन कार्य करता है? तो राष्ट्रपति के नियंत्रण के अधीन कार्य करता है। राष्ट्रपति के महाभियोग का प्रस्ताव संसद के किस सदन में रखा जाता है? तो संसद के किसी भी सदन में रखा जाता है। भारत के किस राष्ट्रपति का चुनाव आम सहमति से हुआ है? तो नीलम संजीव रेड्डी का जो चुनाव आम सहमति से हुआ है। कोई केंद्रीय मंत्री लोकसभा में मतदान का अधिकारी नहीं होता है जब वह लोकसभा का सदस्य नहीं हो। संविधान के अनुसार केंद्रीय मंत्रिपरिषद में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? तो संविधान में इस संबंध में किसी भी सीमा का उल्लेख नहीं है। केंद्र सरकार के मंत्री व्यवहारिक एवं संवैधानिक रूप से किसके प्रसाद पर्यंत अपना पद ग्रहण करते हैं? राष्ट्रपति तथा मंत्री प्रधानमंत्री के प्रसाद पर अपना पद ग्रहण करते हैं। प्रत्येक राज्य की मंत्रिपरिषद किसके समक्ष अपना शपथ ग्रहण करती है? तो राज्यपाल के समक्ष अपने शपथ ग्रहण करती है। चटगांव शस्त्रागार पर क्रांतिकारी आक्रमण हुआ था, तो उस आक्रमण का नेतृत्व किसने किया था? तो सूर्य सेन ने किया था। दादा भाई नौरोजी ने अपने किस लेख में धन के बहिर्गमन सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? तो इंग्लैंड डेट टू इंडिया नामक लेख में किया था।
किसानों को संगठित करने की दिशा में बहुमूल्य योगदान के लिए किसे किसान प्राण की उपाधि से सम्मानित किया गया? तो स्वामी सहजानंद सरस्वती को किया गया है। रॉलट एक्ट के विरुद्ध किसने सत्याग्रह सभा गठित की जिसके सदस्यों को रॉलट एक्ट की अवहेलना करने की प्रतिज्ञा लेनी पड़ी? तो महात्मा गांधी ने किया था। किस संविधान संशोधन के तहत केरल भूमि सुधार कानूनों को नौवीं अनुसूची में स्थान दिया गया? तो उनतीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। किस अनुच्छेद के तहत धार्मिक व्यय के लिए निश्चित धन पर कर की छूट दिया गया है? तो अनुच्छेद सत्ताईस के तहत दिया गया है। उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुए आम चुनावों में निर्वाचन आयोग द्वारा कितने दलों को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता दी गई? तो चौदह दलों को दिया गया। संविधान सभा ने प्रारूप संविधान पर हर एक अनुच्छेद पर विचार विमर्श कब से प्रारंभ करना शुरू किया? तो यह किया है पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस से हर एक अनुच्छेद पर विचार विमर्श करना शुरू किया था। संविधान सभा के अंतिम दिन सभा के पटल पर भारतीय संविधान की कितनी प्रतियां रखी गई थी जिन पर सभी सदस्यों ने हस्ताक्षर किए थे? तो संविधान की तीन प्रतियां रखी गई थी। सर्वप्रथम राष्ट्रीय आपात की घोषणा 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ ईस्वी को की गई। दूसरी बार राष्ट्रीय आपात की घोषणा कब की गई थी? तो दूसरी बार किया गया था तेरह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी को किया गया था। प्रथम बार 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ और दूसरी बार तेरह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी को। जब राष्ट्रपति द्वारा वित्तीय आपात की घोषणा की जाती है तब संसद द्वारा इसका अनुमोदन कितने दिनों के अंतर्गत किया जाना चाहिए? तो दो माह के अंतर्गत किया जाना चाहिए। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ के लिए एक संसद होगी जो राष्ट्रपति और दोनों सदनों से मिलाकर बनेगी, जिसके नाम क्रमशः राज्यसभा और लोकसभा रहेगी? तो अनुच्छेद उनासी में कहा गया है। किस अनुच्छेद के तहत सर्वोच्च न्यायालय को यह अधिकार दिया गया है कि सैनिक न्यायालय को छोड़कर वह भारत के किसी अन्य न्यायालय अथवा न्यायमंडल के निर्णय के विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय में अपील करने की अनुमति प्रदान कर, कर दे? तो अनुच्छेद 135 के अनुसार। किस संविधान संशोधन के माध्यम से व्यवस्था की गई है कि अब राज्यों को प्रत्यक्ष केंद्रीय करों से प्राप्त कुल धनराशि का उनतीस प्रतिशत हिस्सा मिलेगा? तो यह किया गया था अस्सीवें संविधान संशोधन 2000 के द्वारा। किस महाधिकारी को अपने कर्तव्य के पालन में भारत के राज्य क्षेत्र में सभी न्यायालयों में उपस्थित होने का अधिकार प्रदान किया गया है? तो महान्यायवादी को दिया गया है प्रदान। संविधान का प्रारूप करने के लिए संविधान सभा द्वारा प्रारूप समिति का गठन कब किया गया था? तो उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को किया गया था प्रारूप समिति का गठन संविधान सभा द्वारा।
वर्षा काल में किस समय वायुमंडल सबसे अधिक आर्द्रता रहता है? तो प्रातः काल में रहता है। भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून का समय सामान्यतः कब से कब तक रहता है? तो जून से सितंबर तक रहता है दक्षिण पश्चिम मानसून का कालावधि। भारत के मानसून का वर्णन करने वाला पहला अरब विद्वान कौन था? तो अल मसूदी था। दक्षिण भारत में प्रवाहित होने वाली नदी का थाला सबसे बड़ा है, तो गोदावरी नदी का थाला जो है सबसे बड़ा है। कश्मीर की सिंधु और पामीर पठार के बीच विस्तृत पर्वत श्रृंखला को क्या कहा जाता है? तो काराकोरम पर्वत श्रृंखला कहा जाता है। नगरीय प्रतिरूप से संबंधित कोटि आकार नियम का मुख्य व्याख्या किसने माना था? तो ये जी के जीफ को माना जाता है कोटि आकार नियम। उमियाक क्या है? तो एस्किमो लोगों की शिकार करने की नौका है उमियाक। अफ्रीका के नील नदी घाटी में निवास करने वाले कृषकों को क्या कहा जाता है? तो फेल्लाह कहा जाता है। नगरीय प्रतिरूप से संबंधित कोटि आकार नियम रैंक साइज रूल का मुख्य व्याख्याकार किसे माना जाता है? तो यह माना जाता है जी के जिफ को। उमियाक क्या है? तो एस्किमो लोगों की शिकार करने के लिए एक नौका है, का नाम है उमियाक। अफ्रीका के नील नदी घाटी में निवास करने वाले कृषकों को क्या कहा जाता है? तो फेल्लाह कहा जाता है। किसी मानचित्र पर अंकित वह काल्पित रेखा जो किसी विशेष अभिक्रिया का प्रदर्शन करने वाले बिंदुओं को जोड़कर बनाई जाती है तो उसे कहते हैं, उसे आइसोलेप्थ लाइन कहते हैं। दोलन तरंगित सिद्धांत का प्रतिपादन सर्वप्रथम किसने किया था? तो हरमन महोदय ने किया था 1930 ईस्वी में। भारत की मोपलाज जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो मोपलाज जनजाति केरल राज्य में पाई जाती है। पृथ्वी सूर्य के परितः अपनी कक्षा में लगभग किस गति से चक्कर लगाती है? एक लाख सात हजार एक सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चक्कर लगाती है और वह अपने एक पूरा चक्कर तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटा में पूरा करती है। स्वतंत्रता के पश्चात हड़प्पा सभ्यता के सर्वाधिक स्थल किस राज्य में खोजे गए हैं? तो यह गुजरात में खोजा गया है। दीर्घ निकाय किस पिटक का निकाय है? तो यह सुत्त पिटक का निकाय है। दिल्ली सल्तनत के शासकों में से किन दो ने सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक और खिज्र खां जो था सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की थी। प्रसिद्ध गुलाम तुर्क अमीरों के संघ चालीसा की स्थापना किसने किया था? तो इल्तुतमिश जो है तुर्क के चालीसा की स्थापना किया था।
अकबर अकबर के अल्प आयु होने के कारण 1556 1560 ईस्वी तक मुगल साम्राज्य के शासन की जिम्मेदारी किसके हाथों में रखी गई थी? तो बैरम खां के हाथों में रखी गई थी। किसके शासनकाल में दिल्ली पर नादिर शाह एवं अहमद शाह अब्दाली का आक्रमण हुआ था? तो मोहम्मद शाह रंगीला के शासनकाल में हुआ था। अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो बहादुर शाह जफर जो था अंतिम मुगल सम्राट था। कंपनी की गतिविधियों को नियंत्रित करने के लिए ब्रिटिश संसद ने रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित किया था? तो सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में पारित किया था। रेगुलेटिंग एक्ट की खामियों को दूर करने के लिए सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में कौन सा एक्ट पारित किया गया था? तो पिट्स ईस्ट इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में पारित किया गया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन को अंतिम रूप से कब वापस लिया गया? तो सात अप्रैल उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी को वापस लिया गया। कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच 1916 ईस्वी में लखनऊ समझौता हुआ। इन दलों में उस समय अध्यक्ष क्रमशः कौन थे? तो कांग्रेस का अध्यक्ष था अंबिका चरण मजुमदार तथा मोहम्मद अली जिन्ना था मुस्लिम लीग का अध्यक्ष। एटली मंत्रिमंडल द्वारा 1946 ईस्वी में नियुक्त कैबिनेट मिशन का अध्यक्ष कौन था? तो सर पेथिक लॉरेंस थे। भारतीय नारी घरेलू और राष्ट्रीय स्वाधीनता के लिए एक साथ लड़ रही है, यह कथन किसका है? तो आईजी पुलिस डॉड की दिसंबर 1930 ईस्वी में यह कहा था। बम्बई की त्रिमूर्ति में शामिल थे फिरोज शाह मेहता, के टी तेलंग और दादा भाई नौरोजी थे। किसने कहा था मैंने ब्रिटिश साम्राज्य का विघटन करने के लिए प्रधानमंत्री पद ग्रहण नहीं किया है? तो विंस्टन चर्चिल ने कहा था। 1915 ईस्वी में सत्याग्रह सभा की स्थापना किसने की थी? तो महात्मा गांधी ने किया था। कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब और किस अधिवेशन में हुआ था? तो 1907 ईस्वी सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन प्रथम बार हुआ था। यह कथन किसका है? मुसलमान मूर्ख थे जो उन्होंने सुरक्षा की मांग की और हिंदू उससे भी बड़े मूर्ख थे जो इन्होंने इस मांग को ठुकरा दिया। तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का था ये कथन। मुस्लिम लीग ने किस दिन को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस के रूप में मनाने मनाया? तो 16 अगस्त 1946 को। संविधान सभा का अंतिम दिन कौन सा था जिस दिन संविधान सभा के सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए थे? तो 24 जनवरी 1950 का वह दिन था। संविधान सभा को अंतरिम संसद में किस दिन परिवर्तित किया गया? तो 26 जनवरी 1950 को परिवर्तित किया गया। यदि कोई व्यक्ति अपनी इच्छा से विदेशी राज्य की नागरिकता धारण कर लेता है तो उसकी भारतीय नागरिकता क्या होगी? तो भारतीय नागरिकता स्वतः ही समाप्त हो जाती है। किस अनुच्छेद द्वारा भारतीय नागरिकों को छह प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है? अनुच्छेद 19 के द्वारा दी गई है।
कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन लेता है? तो लोकसभा का अध्यक्ष लेता है। धन विधेयक पर राज्यसभा को कैसा अधिकार प्राप्त है? तो केवल सिफारिश करने का अधिकार प्राप्त है राज्यसभा को धन विधेयक पर। भारत के किन राष्ट्रपतियों की मृत्यु उनके कार्यकाल के दौरान हुई है? तो डॉक्टर जाकिर हुसैन और फखरुद्दीन अली अहमद की जो मृत्यु जो हुआ है, ये भारत के ऐसे राष्ट्रपति थे जिनकी मृत्यु उनके कार्यकाल के ही में हुआ है। राज्य की कार्यपालिका शक्ति का प्रधान कौन होता है? तो यह राज्यपाल होता है। जम्मू कश्मीर के विषय में संसद की अधिकारिता किन विषयों तक है? तो केवल संघ सूची में वर्णित विषयों तक है। राज्य के निम्न एवं उच्च सदन क्या कहे जाते हैं? तो राज्य के निम्न सदन विधानसभा तथा उच्च सदन विधान परिषद को कहे जाते हैं। कुनैन किस वृक्ष से प्राप्त की जाती है? तो सिनकोना के वृक्ष से जो है कुनैन प्राप्त की जाती है। तावा किसकी सहायक नदी है? तो नर्मदा की सहायक नदी है। न्यूमूर द्वीप कहाँ स्थित है? तो यह बंगाल की खाड़ी में अवस्थित है। दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन कब होता है? तो 22 दिसंबर को होता है सबसे लंबा दिन। छोटा नागपुर पठार के सबसे ऊंची चोटी का क्या नाम है? तो पारसनाथ है। ताशकंद, समरकंद, बुखारा किस देश में है? तो यह उज्बेकिस्तान में है। कोचिंग नगर का जुड़वा नगर कौन सा है? तो एर्नाकुलम है। ज्वालामुखी पर्वत कोटोपैक्सी कहाँ अवस्थित है? तो वह इक्वाडोर में अवस्थित है। ग्रेनाइट की गणना किस प्रकार की चट्टानों में की जाती है? तो पातालीय आग्नेय शैल में की जाती है। मेरियाना ट्रेंच किस तट के समीप स्थित है? तो यह फिलीपींस के समीप स्थित है मेरियाना ट्रेंच। श्रद्धा किसकी कृति की नायिका है? तो श्रद्धा किस कृति की नायिका है? तो यह कामायनी के है। मुझे तोड़ लेना बनमाली उस पथ में देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाए जाए जिस पथ से वीर अनेक। यह पंक्ति किस कवि की है? तो यह माखनलाल चतुर्वेदी की है। फिल्म जो था मुगल ए आजम में अकबर की भूमिका किसने निभाई थी? तो पृथ्वीराज कपूर ने निभाया था। गुलीवर की यात्राओं में राक्षसों का दे, देश बताया गया है, तो यह बताया गया है ब्रोबिडिंग गांग को। सॉरी नो रूम्स उपन्यास किस विख्यात कार्टूनिस्ट की कृति है? तो आर के लक्ष्मण की है। 27 जुलाई 1904 ईस्वी को जहांगीर टाटा का जन्म कहाँ हुआ था? तो पेरिस में हुआ था। टीपू सुल्तान की आत्मकथा का क्या नाम है? तो तारीख ई खुदा दादी टीपू सुल्तान की आत्मकथा का नाम है। प्रसिद्ध पुस्तक डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू है।
मदर टेरेसा ने भारत में किस वर्ष मिशनरीज ऑफ चैरिटी की स्थापना की थी? तो 1950 ईस्वी में किया था। लक्षद्वीप के अधिकांश निवासी कौन सी भाषा बोलते हैं? तो यह मलयालम बोलते हैं। भारत की प्रथम रेलगाड़ी किन दो स्टेशनों के बीच चली थी? मुंबई और थाने के बीच चली थी। पाणिनि की अष्टाध्यायी किस विषय का विख्यात ग्रंथ है? तो संस्कृत व्याकरण का विख्यात ग्रंथ है। एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किस राष्ट्रकूट शासक ने करवाया था? तो कृष्ण प्रथम ने करवाया था। मौर्य काल में मार्ग पर कर वसूलने वाले अधिकारी को क्या कहा जाता था? तो शुल्काध्यक्ष कहा जाता था। मोहनजोदड़ो की खुदाई किस नदी के तट पर हुई है? तो सिंधु के तट पर हुआ है। अकबर जिसे अपने जीवन काल में पूर्ण न कर सका परंतु उसे जहांगीर ने पूरा किया, वह कौन सा कार्य था? तो मेवाड़ के अधीन था। किस राजा के शासनकाल में अष्ट प्रधान मंत्री परिषद हुआ करता था? तो वह शिवाजी के शासनकाल में हुआ करता था। मुगल काल के प्रसिद्ध चित्र साइबेरियाई सारस का चित्रण किसने किया था? तो ये उस्ताद मंसूर ने किया था। जालिम हुमायूं के नाम से प्रसिद्ध शासक किस वंश का था? तो जालिम हुमायूं के नाम से प्रसिद्ध शासक जो था बहमनी वंश का था। आचार्य जेपी कृपलानी के कांग्रेस अध्यक्ष होने के समय में कौन सी सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटना घटी थी? तब भारत को आज़ादी मिली थी। Poverty and un British rule in India नामक पुस्तक के प्रसिद्ध का आधार क्या है? तो भारत से धन की निकासी का सिद्धांत इसमें दिया गया है। 1927 ईस्वी की बटलर कमेटी का उद्देश्य क्या था? तो भारत सरकार एवं देशी रियासतों के बीच संबंधों की व्याख्या और स्पष्टीकरण करना। स्वामी विवेकानंद ने विश्व धर्म सम्मेलन कब संबोधित किया था? अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में शिकागो में संबोधन किया था। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 ईस्वी महात्मा गांधी ने एक बड़ा ही सशक्त नारा दिया था, वो क्या था? करो या मरो का नारा दिया था, डू और डाई। कांग्रेस के किस अधिवेशन में हिंदी को हिंदी को सर्वप्रथम राष्ट्रभाषा के रूप में प्रस्तुत किया गया? तो बेलगांव अधिवेशन 1924 ईस्वी में किया था। इसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी ने किया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को निरंकुशतापूर्वक कुचलने वाले ब्रिटिश अधिकारियों में जनरल नील को सर्वाधिक क्रूर माना जाता है। इसका कार्यक्षेत्र कहाँ था? तो इनका कार्यक्षेत्र इलाहाबाद था। कांग्रेस के गर्म दल के नेता कौन थे? तो लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल तथा बाल गंगाधर तिलक थे, जिसको हम लोग कहते हैं लाल बाल पाल कहते हैं। व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन 17 अक्टूबर 1940 ईस्वी से प्रारंभ हुआ। इसकी शुरुआत सर्वप्रथम कहाँ से हुआ? तो पवनार से हुआ था। भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन का पहला शहीद किसे माना जाता है? तो मंगल पांडे को माना जाता है।
राज्यसभा किसी धन विधेयक को कितने दिन तक रोक सकती है? तो चौदह दिनों तक रोक सकती है राज्यसभा किसी धन विधेयक को। प्रधानमंत्री का व्यक्तिगत उत्तरदायित्व किसके प्रति है? तो यह राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी है। महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया का कार्यकाल कितने दिनों का होता है? तो यह राष्ट्रपति की इच्छा अनुसार निर्भर करता है। सर्वोच्च एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को सिद्ध कदाचार या असमर्थता के आधार पर हटाने का प्रस्ताव कहाँ पेश किया जाता है? यह संसद के किसी भी सदन में किया जाता है। उस वित्त मंत्री का नाम बताएं जिसने सन उन्नीस सौ बावन ईस्वी में भारत का पहला आम बजट प्रस्तुत किया था। तो आर के शनमुखम चेट्टी थे। भारतीय संविधान के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो बी एन राव थे। संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारतीय शासन की सर्वोच्चता किसमें निहित है? तो भारत के जनता में निहित है। राष्ट्रपति पद की चुनाव संबंधी विवाद को किसे निर्देशित किया जाता है? तो यह सर्वोच्च न्यायालय को निर्देशित किया जाता है। आपातकाल के दौरान किस प्रकार की स्वाधीनता के अधिकार को समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता है? तो जीवन और शारीरिक स्वतंत्रता अधिकार को सीमित नहीं किया जा सकता है। भारत के प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया था? तो दामोदर नदी घाटी पर किया गया था। सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तो सतलज नदी है। सूबा किस देश की राजधानी है? तो फिजी की राजधानी सूबा है। कोलंबिया का पठार किस देश में है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में है। रेनडियर जंतु किस क्षेत्र से संबंधित है? तो यह ध्रुवीय प्रदेश में रहता है रेनडियर जंतु। सितारों तथा पृथ्वी के बीच दूरी मापने का मात्रक क्या है? तो यह तो प्रकाश वर्ष है। काजीरंगा पशु अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो यह असम राज्य में अवस्थित है। लेह और श्रीनगर को कौन दर्रा जोड़ता है? तो जोजिला दर्रा जोड़ता है। घाना का पुराना नाम क्या है? तो गोल्ड कोस्ट जो है घाना का पुराना नाम है। भारत में वित्त आयोग का गठन का प्रावधान संविधान किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 280 में है। द्वीप विकास प्राधिकरण का अध्यक्ष कौन होता है? तो ये होता है प्रधानमंत्री होते हैं। निक्की क्या है? तो टोक्यो स्टॉक एक्सचेंज का शेयर मूल्य सूचकांक है। भारत में केंद्रीय बैंकों के सभी कार्य को कौन सा बैंक संपादित करता है? तो आरबीआई करता है। भारत में हरित क्रांति किस मामले में सर्वाधिक सफल रही? तो गेहूं और चावल के उत्पादन के मामला में सर्वाधिक सफल रही। अवमूल्यन का शब्द का अर्थ क्या होता है? अन्य मुद्रा की तुलना में स्वदेशी मुद्रा के मूल्य को घटाना अवमूल्यन कहलाता है। विश्व के किस देश में सार्वजनिक वितरण प्रणाली सबसे अधिक है? तो यह भारत में है।
भारत में सर्वाधिक रुग्णता वाला उद्योग कौन सा है? तो यह सूती उद्योग है। गुलाबी क्रांति का संबंध किससे है? तो झींगा मछली के उत्पादन से गुलाबी क्रांति का संबंध है। गुलाम तुर्क अमीरों के संग चालीसा की स्थापना किसने की थी? तो इल्तुतमिश ने किया था। बृहद स्नानागार की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो जॉन मार्शल जो था बृहद स्नानागार की खोज किया था। राजा की उत्पत्ति के विषय में प्रथम साक्ष्य किस ग्रंथ में मिलता है? तो यह ऐतरेय ब्राह्मण में मिलता है। विशुद्ध मार्ग की रचना किसने की थी? तो बुद्ध घोष ने विशुद्ध मार्ग की रचना की थी। संस्कृत के नाटकों में पटाक्षेप के लिए नवनिका शब्द का प्रयोग किया जाता है, यह किस भाषा का शब्द है? तो यह यवनिका जो है यूनानी भाषा का शब्द है। ईसा की प्रारंभिक शताब्दियों में छोम किसको कहा जाता था? तो यह लीलन के कपड़ों को छोम कहा जाता था। बलबन ने दीवान ए अर्ज की स्थापना की थी, यह क्या था? तो दीवान ए अर्ज यह एक सैन्य विभाग था। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण भारत में तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में किस राज्य की स्थापना की जिसकी राजधानी गुलबर्गा थी? तो यह क्या था? बहमनी राज की स्थापना किया था। बंगाल के किस नवाब ने सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में आक्रमण करके कलकत्ता पर कब्जा किया था? तो नवाब सिराजुद्दौला ने किया था। हुमायूं का मकबरा कहाँ अवस्थित है? तो दिल्ली में हुमायूं का मकबरा अवस्थित है। अठारह सौ सत्तावन में दिल्ली पर दोबारा कब्जा करने के बाद अंग्रेजों ने किस दरवाजे को विक्टोरिया गेट का नाम दिया था? तो लाहौर गेट को जो अंग्रेज जो है विक्टोरिया गेट का नाम दिया था। किस वायसराय ने उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में एडविन लुटियंस को वाइसरीगल लॉज में मुगल गार्डन बनाने के लिए नियुक्त किया था? तो लॉर्ड इरविन ने। महात्मा गांधी ने किस आंदोलन के दौरान भूख हड़ताल को सर्वप्रथम सत्याग्रह के रूप में प्रयोग किया था? तो अहमदाबाद का आंदोलन में किया था। गांधी बनाम लेनिन पुस्तक किसने लिखी थी? तो एस ए डांगे ने लिखा था। किस गवर्नर जनरल ने अपने आप को बंगाल का शेर कहा था? तो लॉर्ड वेलेजली जो अपने आप को बंगाल का शेर कहता था। कामागाटा मारू की घटना किस वर्ष हुई थी? यह उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष होने का श्रेय किसे जाता है? तो श्रीमती एनी बेसेंट को जाता है। कांग्रेस अपने पतन की कगार पर है और भारत में रहते हुए मेरी सबसे महत्वपूर्ण आकांक्षा है इसे शांतिपूर्ण ढंग से समाप्त होने में हाथ बढ़ाऊं। यह कथन किसका है? यह कथन लॉर्ड कर्जन का है। लाला हरदयाल किस पार्टी के नेता थे? तो यह गदर पार्टी के नेता थे। उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में साइमन कमीशन का बहिष्कार क्यों किया गया था? क्योंकि इस कमीशन में कोई भारतीय सदस्य नहीं था।
किसी नज़रबंद व्यक्ति को अपनी रिहाई के लिए सबसे उचित याचिका कौन सी होती है? तो बंदी पृथक्करण होती है। यदि कोई अभियुक्त अपने बचाव के लिए वकील की सहायता लेना चाहता है तो भारतीय संविधान में क्या व्यवस्था है? तो उसे अपनी पसंद का वकील करने का संवैधानिक अधिकार दिया गया है। तो यह एक संवैधानिक अधिकार है। भारतीय संविधान के प्रस्तावना में न्याय शब्द का प्रयोग किस अर्थ में हुआ है? तो न्याय शब्द का प्रयोग सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय के अर्थ में हुआ है। लोकसभा में अनुसूचित जातियों के लिए अरुणाचल प्रदेश में कितनी सीट आरक्षित है? तो शून्य सीट है। भारत के संविधान को कब अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित किया गया? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किया गया। भारत के संविधान में कितनी भाषाओं का राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है? तो 22 भाषाओं का राजभाषाओं का दर्जा दिया गया है। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संघ की भाषा हिंदी और देवनागरी लिपि होगी? तो अनुच्छेद 343 के अंतर्गत है। संविधान में अंतर्विष्ट राष्ट्रीय आपात की घोषणा राष्ट्रपति द्वारा अब तक कितनी बार की गई है? तो तीन बार किया गया है। संविधान किस अनुच्छेद में निहित प्रक्रिया के अनुसार संविधान में संशोधन करने का प्रावधान है? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में है। भारत के संविधान में प्रथम संशोधन कब किया गया था? तो उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में किया गया था। एंडीज पर्वतमाला की सर्वोच्च ऊंची चोटी कौन सा है? एकांक गोवा है। श्रीशैलम विद्युत परियोजना किस नदी पर है? यह कृष्णा नदी पर है। फिजियोग्राफी में किसका वर्णन किया जाता है? तो भूपृष्ठ के प्राकृतिक लक्षणों का वर्णन किया जाता है। अफ्रीका के केप ऑफ गुड होप की खोज करने का श्रेय किसे जाता है? तो यह जाता है बार्थोलोम्यू डियाज को जाता है। यह के नाविक थे। सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सूर्य का रंग लाल किस कारण से होता है? तो अन्य रंगों की तुलना में लाल रंग का परिकलन कम होने के कारण यह लाल दिखाई पड़ता है। भारत का मानक समय किस देशांतर पर आधारित है? तो साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर पर आधारित है। यूरोप का रोगी किस देश को कहा जाता है? तो तुर्की को यूरोप का रोगी कहा जाता है। बुर्जिला तथा जोजिला दर्रा किस राज्य में अवस्थित है? तो यह जम्मू कश्मीर में है। भारत में रेल मार्गों का सबसे बड़ा जाल किस राज्य में है? तो यह उत्तर प्रदेश में है। उत्तरी अमेरिका के किस पर्वतमाला को महाद्वीपीय जल विभाजक कहा जाता है? तो रॉकीज पर्वतमाला को कहा जाता है। किस पंचवर्षीय योजना में आत्मनिर्भरता का लक्ष्य रखा गया था? तो चौथी पंचवर्षीय योजना में रखा गया था। किस पंचवर्षीय योजना को अपनी कार्य अवधि समाप्त होने से पूर्व ही एक साल पहले समाप्त कर दिया गया? तो पांचवी पंचवर्षीय योजना को। तंबाकू को उत्पादन करने में विश्व में प्रथम देश चीन है। शून्य आधारित बजट का अर्थ क्या होता है? तो बिल्कुल नए सिरे से बजट को तैयार करना। सरकार द्वारा लागू किए जाने वाली नॉन शिपर्स योजना का संबंध है तो यह निर्यात माल से है।
संविधान के किस अनुच्छेद में वित्त आयोग का गठन किया गया है? तो अनुच्छेद 280 में किया गया है। पौधे के किस भाग में प्रायः परागकणों का निर्माण होता है? तो यह फूल में होता है। एक इंच में कितने मिलीमीटर होते हैं? तो 25.4 मिलीमीटर होते हैं एक इंच में। एलपीजी का पूरा नाम क्या है? तो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस होता है एलपीजी का फुल फॉर्म। लाल, नारंगी, पीले, हरे रंग के प्रकाश के फोटॉन में सबसे अधिक ऊर्जा किसमें होती है? तो ये हरा रंग में होता है। चिकित्सा विज्ञान का जनक किस जंतु वैज्ञानिक को कहा जाता है? तो हिप्पोक्रेटस को कहा जाता है। आनुवंशिकी के नियम बनाने का श्रेय किस वैज्ञानिक को है? तो ग्रेगर जॉन मेंडल को है। मैमोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो स्तनधारी जंतुओं का जो होता है मैमोलॉजी में अध्ययन किया जाता है। ओजोन गैस में किस तरह की गंध आती है? तो सड़ी हुई मछली की तरह गंध आती है। दूध के पीएच मान कितना होता है? तो दूध का पीएच मान 6.4 होता है। हीलियम को छोड़कर अन्य सभी अक्रिय गैस की बाह्यतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो 8 इलेक्ट्रॉन होते हैं। बटरफ्लाई किस खेल से संबंधित है? तो यह तैराकी से संबंधित है। चाइना मैन मैन जो है किस खेल से संबंधित शब्द है? यह क्रिकेट से है। रुइया स्वर्ण कप किस खेल में प्रदान किया जाता है? तो यह ब्रिज में दिया जाता है। गोल्ड ऑफ सैंडी लॉज स्टेडियम कहाँ अवस्थित है? तो यह स्कॉटलैंड में अवस्थित है। क्रिकेट का ईडन गार्डन स्टेडियम किस शहर में है? तो यह कोलकाता में है। कटक में कौन सा प्रसिद्ध स्टेडियम है? तो बाराबती स्टेडियम जो है कटक में है। गांधी फिल्म के लिए भानु अथैया को किस श्रेणी के लिए ऑस्कर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो सर्वश्रेष्ठ परिधान संपादन करने के लिए। दादा साहब फाल्के पुरस्कार सर्वप्रथम किस फिल्म कलाकार को प्रदान किया गया था? तो देविका रानी को प्रदान किया गया था। फिल्म शहंशाह में रिश्ते में हम तो तुम्हारे बाप हैं पर मेरा नाम शहंशाह है कि संवाददाता कौन है? तो यह अमिताभ बच्चन है। भारत की दूसरी महिला जो सर्वोच्च न्यायालय की न्यायाधीश बनी थी तो यह थी सुजाता मनोहर थी। शिशु इस, शिशु ईसा का गिरजाघर कहाँ बनाया गया है? तो गोवा में बनाया गया है। गांधी जी ने करो या मरो का नारा किस आंदोलन में दिया था? भारत छोड़ो आंदोलन में दिया था। बिहार का प्रमुख त्यौहार कौन सा है? तो छठ पूजा बिहार का प्रमुख त्यौहार है। हाथी उत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो यह जयपुर में मनाया जाता है। अजंता की गुफाएं किस राज्य में है? तो महाराष्ट्र में अजंता की गुफाएं हैं। शताब्दी एक्सप्रेस को किस उपलक्ष्य में चलाया गया था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू की जन्म शताब्दी संपन्न होने के उपलक्ष्य में चलाया गया था। चलचित्र बनाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो धुंधराज गोविंद फाल्के थे। इन्हीं के नाम पर जो है फाल्के अवार्ड दिया जाता है। तिरुपति मंदिर किस राज्य में है? तो यह आंध्र प्रदेश में है। फोर्थ स्टेट शब्द से अभिप्राय क्या है? तो द प्रेस से संबंधित है। गांधी जी ने सी एफ एंड्रूज को किस उपनाम से उपाधि प्रदान की थी? तो दीनबंधु के नाम से उपाधि प्रदान किया था।
आरोही क्रम में भारतीय ध्वज का रंग है तो हरा, सफ़ेद और केसरिया है। बेगम अख्तर कला की किस विद्या से संबंधित है? तो संगीत से है। हाई एल्टीट्यूड रिसर्च लेबोरेटरी कहाँ स्थित है? तो यह गुलमर्ग में है। गुड अर्थ पुस्तक का लेखक कौन है? तो पर्ल एस बक है। चरक किस राजा के राजवैद्य थे? तो कनिष्क के राजवैद्य थे चरक। ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत जो है किस देश में है? तो यह जो जर्मनी में है। गलती कहाँ हुई शीर्षक से समाचार पत्र स्तंभ के लेखक या लेखिका है? तो किरण बेदी है। छत्तीसगढ़ राज्य का राजकीय पशु तथा राजकीय पक्षी कौन सा है? तो राजकीय पशु जो है वन भैंसा है तथा पक्षी है पहाड़ी मैना है। और बालूसन 730 क्या है? तो गर्भस्थ शिशु की गतिविधियों को दिखा जा, दिखा सकने वाला अल्ट्रासाउंड स्कैनर है बालूसन 730। अवतार नाम दिया गया था तो भारत में निर्मित अंतरिक्ष विमान को अवतार नाम दिया गया था। A brief history of time पुस्तक का लेखक है स्टीफन हॉकिंस है। क्रिकेट खिलाड़ी मनोज प्रभाकर को किस अपराध में गिरफ्तार किया गया था? तो चिटफंड धोखाधड़ी में गिरफ्तार किया गया था। ईरानी भाषा की किस ग्रंथ की तुलना भारतीय ग्रंथ ऋग्वेद से की जाती है? तो अवेस्ता की तुलना की जाती है। बौद्ध धर्म के त्रिरत्न थे तो बुद्ध, संघ एवं धम्म। राज्य के सप्तांग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो चाणक्य ने किया था। किस मुगल सम्राट को जिंदा पीर के नाम से जाना जाता है? तो यह औरंगजेब को जाना जाता है। दिल्ली पर नादिर शाह एवं अहमद शाह अब्दाली का आक्रमण किस मुगल सम्राट के शासनकाल में हुआ था? तो मोहम्मद शाह के शासनकाल में हुआ था। क्लाइव के समय बंगाल में श्वेत विद्रोह हुआ था, इसे किसने और किस लिए किया था? तो अंग्रेज सैनिकों ने भत्ते के लिए किया था। साइमन कमीशन के ने शिक्षा के क्षेत्र में हुए विकास की समीक्षा के लिए किस समिति की स्थापना की थी? तो हर्टांग समिति की स्थापना की थी। सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी के रेगुलेटिंग एक्ट की खामियों को किस एक्ट द्वारा दूर किया गया था? पिट्स ईस्ट इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी के द्वारा दूर किया गया। गीत गोविंद ग्रंथ के लेखक जयदेव किस शासक के दरबारी थे? ये लक्ष्मण सेन के दरबारी थे। 1908 ईस्वी में बंगाल में पहली बार राजनीतिक हड़ताल हुई, जिसकी प्रशंसा लेनिन ने की थी। यह हड़ताल किस कारण से हुई थी? तो बाल गंगाधर तिलक को बंदी बनाए जाने के विरोध में हुआ था। किसने कहा था भारत एक नहीं दो राष्ट्र है? मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था। अंग्रेजों द्वारा किसी प्रांत के गवर्नर बनाए जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा थे। स्वामी विवेकानंद ने शेरनी, रविन्द्रनाथ टैगोर ने लोकमाता तथा अरविंद घोष ने अग्निशिखा का प्रयोग किसके लिए किया था? तो मार्गरेट नो, नोबल सिस्टर निवेदिता के लिए किया था।
दादा भाई नौरोजी ने सर्वप्रथम स्वराज की मांग कांग्रेस के किस अधिवेशन में किया था? तो कलकत्ता अधिवेशन उन्नीस सौ छह ईस्वी में किया था। महात्मा गांधी ने 17 अक्टूबर 1940 ईस्वी को व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरुआत की। इसका प्रथम सत्याग्रही विनोबा भावे थे। द्वितीय सत्याग्रही कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू थे। बंगाल विभाजन कब समाप्त किया गया? उस समय भारत का वायसराय कौन थे? तो बंगाल का विभाजन उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में समाप्त किया गया तथा उसका वायसराय उस समय वायसराय लॉर्ड हार्डिंग थे। मूल अधिकार और आर्थिक कार्यक्रम नामक दस्तावेज कांग्रेस के किस अधिवेशन में स्वीकार किया गया? तो कांग्रेस के कराची अधिवेशन 1931 ईस्वी में स्वीकार किया गया। भारत की यात्रा पर आने वाले प्रथम ब्रिटिश सम्राट कौन थे? तो जॉर्ज पंचम थे। विभाजन करो और जाओ का नारा सर्वप्रथम किस संगठन ने और कब दिया था? तो मुस्लिम लीग जो था, लीग ने कराची अधिवेशन 1943 ईस्वी में दिया था। संविधान संशोधन के लिए विधेयक संसद के किस सदन में पेश किया जा सकता है? तो संसद के किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है। संविधान संशोधन प्रक्रिया में क्या जनमत संग्रह की व्यवस्था किया गया है? तो नहीं किया गया है जनमत संग्रह की व्यवस्था। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अनुसार राज्य कितने वर्ष तक की आयु के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देगा? चौदह वर्ष तक की आयु के बच्चों को। भारतीय संविधान के अनुसार केंद्र की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होता है? तो यह राष्ट्रपति में होता है। केंद्र सरकार का संवैधानिक प्रधान कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है। संविधान के आधारभूत ढांचे को सुरक्षित रखने का सिद्धांत सर्वोच्च न्यायालय ने किस मामले में प्रतिपादित किया था? तो केशवानंद भारती मामले में किया था उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में, सॉरी उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में किया था। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में हमारे देश का क्या नाम उल्लेखित किया गया है? भारत या इंडिया। भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? आचार्य जे पी कृपलानी थे। राष्ट्रपति पद पर रहते हुए सबसे कम अवधि तक सत्तारूढ़ रहने वाले व्यक्ति कौन थे? तो डॉक्टर जाकिर हुसैन थे। इनका कार्यकाल था तेरह मई से तेरह मई उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी से तीन मई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी तक। भारत में किस राज्य में सबसे पहले राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था? तो पंजाब में हुआ था। यदि भारतीय मानक समय के पूर्वाह्न दस बजे हैं तो बिरानवे डिग्री पूर्वी देशांतर पर शिलोंग का समय क्या होगा? दस बज के अड़तीस मिनट पूर्वाह्न होगा। एटना ज्वालामुखी किस देश में है? तो ये इटली में है। तेल की अत्यधिक संभाव्यता युक्त रावा अपतट खंड कहाँ स्थित है? तो कृष्णा गोदावरी द्रोणी में है। पृथ्वी के धरातल से ऊपर की ओर वायुमंडल के विभिन्न स्तरों का सही क्रम क्या है? तो क्षोभ मंडल है, समताप मंडल है, मध्य मंडल है और आयन मंडल है।
सूर्य के निकटतम तथा दूसरे नंबर पर कौन सा ग्रह है? तो बुध तथा शुक्र है। निकटतम बुध है और दूसरे नंबर पर शुक्र है और तीसरे स्थान पर पृथ्वी है। एक खगोलीय एकक औसत दूरी होती है पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी। नदियों के प्रदूषण की माप किस गैस की घुली हुई मात्रा से की जाती है? ऑक्सीजन की घुली हुई मात्रा से की जाती है। मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले शैल के छींटे या अर्थात छोटे छोटे टुकड़े समूह को क्या कहते हैं? तो क्षुद्र ग्रह कहते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक का लेखा वर्ष क्या है? इसका लेखा वर्ष है जुलाई से जून है। भारत का आर्थिक सर्वेक्षण प्रत्येक वर्ष सरकारी तौर पर किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? तो भारत सरकार के वित्त मंत्रालय के द्वारा। वास्तविक प्रति व्यक्ति आय बराबर होती है तब वास्तविक राष्ट्रीय आय बट्टा कुल जनसंख्या में होता है। भारत में सहकारी बैंक का गठन कितने स्तरों वाला है? तो तीन स्तरों वाला है भारत में सहकारी बैंक का गठन। यूरो किसकी मुद्रा है? यूरो जो है यूरोपीय मुद्रा संघ की है। भारत में मुद्रास्फीति मापी जाती है तो थोक मूल्य सूचकांक पर मापी जाती है। श्रेष्ठ बाजार का अर्थ क्या होता है? तो सरकारी प्रतिभूति बाजार का होता है। बोरेक्स रासायनिक दृष्टि से क्या है? तो सोडियम टेट्राबोरेट है। मलखी का लार्वा क्या कहलाता है? तो मैगेट कहलाता है। बरगद के पेड़ के नीचे लटकने वाली मोटी जड़ें क्या कहलाती है? तो प्रॉप जड़ें कहलाती है। अगर अगर प्राप्त होता है तो लाल शैवाल से अगर अगर प्राप्त होता है। दूध का पीएच मान छः दशमलव चार होता है। सूर्य से तीसरा ग्रह कौन सा होता है? तो यह पृथ्वी होता है। तारे व सूर्य की ऊर्जा का स्रोत क्या है? नाभिकीय संलयन है। पंजाब मूल रूप से किस भाषा का शब्द है? तो यह फारसी भाषा का शब्द है। उत्तर रामचरितम के लेखक कौन है? तो भवभूति है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के मंच से बोलने वाले प्रथम महिला कौन थी? तो कदामकिली गांगुली थी, जो 1890 ईस्वी में बोली थी। भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो गणेश वासुदेव मावलंकर थे। येलो बुक किस देश की राजकीय फाइल है? तो यह फ्रांस की राजकीय फाइल है। जार्विक सेवन क्या है? तो यह कृत्रिम हृदय है। डाउन मेमोरी लेन किसकी आत्मकथा है? तो यह मदर टेरेसा की आत्मकथा है। पूर्व पूर्व है और पश्चिम पश्चिम है, यह कथन किसका है? तो यह कथन है रुडयार्ड किपलिंग का है। महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता का संबोधन किसने किया था? तो सुभाष चंद्र बोस ने किया था। देश का पहला ऑनलाइन समाचार पत्र कौन सा है जिसे तीन जनवरी 2001 को लॉन्च किया गया था? The news today है।
चारों आश्रमों का सर्वप्रथम उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो जबालोपनिषद में मिलता है। सुत्त पिटक किस धर्म का महत्वपूर्ण ग्रंथ है? तो यह बौद्ध धर्म का महत्वपूर्ण ग्रंथ है। बुद्ध को किन तीन प्रमुख नामों से जाना जाता है? बुद्ध, तथागत, शाक्यमुनि नामों से जाना जाता है। समुद्रगुप्त के इलाहाबाद प्रशस्ति लेख का लेखक कौन है? तो हरिसेन है। दिल्ली सल्तनत काल में अक्ता प्रणाली का प्रारंभ किस शासक ने किया था? तो इल्तुतमिश ने किया था। अरबी भाषा में लिखी गई पुस्तक तहकीक़ हिंद किसकी कृति है? तो यह अलबरूनी की है। अकबर के भू राजस्व व्यवस्था के प्रवर्तक कौन थे? तो टोडरमल थे। जहांगीर के शासनकाल में असमत बेगम, इमादुद्दौला तथा आसफ खां किस गुट के प्रमुख सदस्य थे? तो नूरजहां के गुट के प्रमुख सदस्य थे। सर्वाधिक हिंदू मनसबदार किस मुगल सम्राट के शासनकाल में था? तो औरंगजेब के शासनकाल में था। भारत में सर्वप्रथम सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना किस एक्ट के तहत हुई थी? तो रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के तहत हुई थी। मुस्लिम किसानों को सांप्रदायिक आधार पर गोलबंद करने के लिए बंगाल में प्रजा पार्टी का गठन किया गया, जिसका बाद में नाम कृषक प्रजा पार्टी पड़ा। इस पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो फजलुल हक तथा सर अब्दुल रहीम ने किया था। किस वायसराय का संबंध ब्रेक डाउन प्लान से था? तो लॉर्ड वेवल का था। 1906 ईस्वी में कलकत्ता अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी ने सर्वप्रथम कांग्रेस के मंच से स्वराज की मांग की थी। मुस्लिम लीग ने स्वराज की मांग किस वर्ष किया था? तो मुस्लिम जो था उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में मांग किया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने किस अधिवेशन में सर्वप्रथम मुफ्त तथा आवश्यक प्राइमरी शिक्षा की मांग की थी? तो लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ नौ ईस्वी में किया था। सर्वप्रथम किस प्रस्ताव या योजना या मिशन में भारतीयों के लिए अपने संविधान की बात कही गई थी? तो अगस्त प्रस्ताव में। व्यक्तिगत सत्याग्रह 17 अक्टूबर 1940 ईस्वी से प्रारंभ हुआ था। सर्वप्रथम इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो पवनार से हुआ था। गदर पार्टी की स्थापना 1913 ईस्वी में अमेरिका के नगर सैन फ्रांसिस्को में हुई थी। इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो मोहन सिंह भाखना थे। जालियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 के विरोध में किस भारतीय ने गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी परिषद से त्यागपत्र दे दिया? तो शंकरन नायर ने दिया था। मुस्लिम लीग ने किस दिन को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस के रूप में मनाया? तो 16 अगस्त 1946 को मनाया। अखिल भारतीय किसान पार्टी की स्थापना कब और कहाँ की गई? तो दिसंबर 1920 ईस्वी में कलकत्ता में किया गया था। वर्ष 1938 ईस्वी में किस व्यक्ति ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा की गठन की मांग की थी? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था मांग। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से 26 जनवरी 1950 के दौरान भारत का राजनीतिक दर्जा क्या था? ब्रिटिश राष्ट्रकुल का एक अधिराज था। किस दिन से संविधान सभा का तत्कालीन संसद के रूप में आविर्भाव हुआ? तो 26 जनवरी 1950 से हुआ।
जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय ब्रिटेन में किस दल का सरकार थी? तो लेबर पार्टी की सरकार थी। उस समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली थे। संवैधानिक संशोधन हेतु विधेयक सर्वप्रथम किस सदन में प्रस्तुत किया जाता है? तो संसद के किसी भी सदन में प्रस्तुत किया जाता है। संसद में सभी प्रकार के संवैधानिक संशोधन विधेयक प्रस्तुत करने से पूर्व क्या राष्ट्रपति की अनुमति प्राप्त करने की आवश्यकता होती है? तो यह नहीं होता है। कौन राष्ट्रपति द्वितीय द्वितीय पसंद के मतों की गणना के फलस्वरूप अपने निश्चित कोटा प्राप्त कर निर्वाचित हुए थे? तो ये बीबी गिरी थे। क्या आंतरिक अशांति के आधार पर राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा कर सकता है? तो ये नहीं कर सकता है। भारत के राष्ट्रपति को किससे वेतन दिया जाता है? तो भारत की संचित निधि से भारत के राष्ट्रपति को वेतन दिया जाता है। संसद के सदन में सरकारी विधेयक कौन प्रस्तुत करता है? तो मंत्रिपरिषद का कोई भी सदस्य प्रस्तुत करता है। बेल्जियम का एंटवर्प नगर किस वस्तु के व्यापार में विश्व में सबसे प्रख्यात है? यह हीरे के व्यापार के हैं। अपनी धुरी पर सूर्य की ओर अधिक झुकाव के कारण किस ग्रह को लेटा हुआ ग्रह कहते हैं? तो यूरेनस, अरुण को कहते हैं। सूर्य से बढ़ती हुई दूरी के अनुसार ग्रहों का क्रम सजाइए। तो बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून तथा प्लूटो है। गोल्डन गेट ब्रिज संयुक्त राज्य अमेरिका के किस नगर में है? तो यह सैन फ्रांसिस्को में है। यूरोप से ऑस्ट्रेलिया जाने वाला जलयान पछुआ हवाओं के अनुकूल के कारण केप ऑफ गुड होप मार्ग से जाते हैं। लौटने में इन हवाओं से बचने के लिए किस मार्ग से गुजरते हैं? तो वे स्वेज नहर जलमार्ग से गुजरते हैं। किस जागृत ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है? तो स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है। कोंकण रेलवे किन राज्यों को जोड़ती है? तो महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक को जोड़ती है। पीर पंजाल, बूंदी पीर तथा बनिहाल किस पर्वत श्रेणी का प्रमुख दर्रे है? तो यह पीर पंजाल जम्मू कश्मीर श्रेणी का है। भारत के संचित कोष से धन की निकासी किसकी अनुमति से संभव होता है? तो यह संसद की अनुमति से ही संभव होता है। भविष्य में उत्पन्न होने वाली संदिग्ध कमी या अभाव का सामना करने के लिए बनाए गए किसी वस्तु के भंडार को क्या कहते हैं? तो बफर स्टॉक कहते हैं। भारत का सर्वोच्च जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो अभी भी वर्तमान में बिहार है। पद्मश्री से सम्मानित होने वाले प्रथम अभिनेता कौन थे? तो बलराज साहनी थे। राज कपूर ने पहली बार किस फिल्म में काम किया था? तो इनकलाब में काम किया था। फिल्म अभिनेत्री काजोल की माँ है तो तनुजा है। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री टोनी ब्लेयर किस राजनीतिक पार्टी से संबंधित थे? तो लेबर पार्टी से संबंधित थे। अमेरिका के कौन सा राष्ट्रपति सर्वाधिक अवधि तक पदासीन रहे थे? तो फ्रैंकलिन जी रूजवेल्ट जो था सबसे अधिक समय तक राष्ट्रपति रहे थे अमेरिका का। राइटर किस देश का समाचार एजेंसी है? तो राइटर जो है ब्रिटेन के समाचार एजेंसी है।
कमल का फूल किसका प्रतीक है? तो सभ्यता और संस्कृति का प्रतीक चिन्ह है कमल का फूल। भारत के निर्विरोध चुने गए राष्ट्रपति कौन थे? तो नीलम संजीव रेड्डी निर्विरोध चुने गए राष्ट्रपति थे। पत्रकारिता के क्षेत्र में महिलाओं की विशिष्ट उपलब्धियों के लिए दिया जाने वाला चमेली देवी पुरस्कार किस संस्था द्वारा प्रदान किया जाता है? तो मीडिया फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। किस देश में सर्वप्रथम समलैंगिक विवाह कानून मान्यता दी गई थी? तो यह नीदरलैंड में दिया गया था। भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका मुख्यालय नई दिल्ली में अवस्थित है। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किसका आविष्कार किया था? तो यह पेनिसिलिन का आविष्कार किया था। कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुआ था। उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड डफरिन था। गुरु अर्जुन देव के वध के पश्चात कौन गुरु बने थे? तो गुरु गोविंद सिंह बने थे। अंग्रेजों का पहला संघर्ष किस मुगल सम्राट के साथ हुआ था? तो औरंगजेब के साथ हुआ था। जालियांवाला बाग कहाँ है? तो यह अमृतसर में है। जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है तो कौन सी घटना घटती है? तो चंद्र ग्रहण लगता है। निजी क्षेत्र में देश का पहला रेडियो स्टेशन कहाँ स्थापित किया गया? तो यह बंगलोर में स्थापित किया गया था। मदर टेरेसा द्वारा स्थापित धार्मिक संस्था कही जाती है, मिशनरी ऑफ चैरिटी कहा जाता है। ओलिव या जैतून की शाखा किसका प्रतीक है? तो यह जो है शांति का प्रतीक है। भारतीय मूल के भरत जगदेव किस देश के द्वारा राष्ट्रपति चुने गए थे? तो गियाना के चुने गए थे। शेख सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ अवस्थित है? तो यह फतेहपुर सीकरी में है। वास्को डी गामा किस देश के रहने वाले थे? तो यह पुर्तगाल के रहने वाले थे। रसिक प्रिया किसकी कृति है? तो यह केशव दास की कृति है। ऑपरेशन ब्लू स्टार के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन था? तो श्रीमती इंदिरा गांधी थे। तो इसी तरह से दोस्तों यह हमारा प्रतियोगिता दर्पण का सार संग्रह का part-2 समाप्त होता है। यदि आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ शेयर, सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा। फिर हम मिलते हैं अगले वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद।